हाँ चलो, गुड मॉर्निंग एवरीवन। Dhara GS में मैं पुखराज गिरी आप सभी का एक बार फिर से स्वागत करता हूं। तो कल ही की भांति 11 बजे अपना जो लाइव वीडियो है उसको लेकर मैं आप सभी के सामने प्रस्तुत हूं। बहुत सारे स्टूडेंट्स मेरे को कमेंट कर रहे थे गुड मॉर्निंग गुड मॉर्निंग, तो आप सभी को गुड मॉर्निंग। सर वो कमेंट बॉक्स दिखाइए ना जरा, आप लोग मेरे को फटाक से कमेंट करके बताओ कि विजुअल वीडियो सही आ रहा है, साथ में ऑडियो अच्छा है कि नहीं है, इस बात को मुझे फटाफट आप लोग बता दो। और यार कैसे करते हो आप लोग, शेयर वेयर नहीं कर रहे हो, शेयर करो। Dhara GS को अपने सभी छात्रों से अभी सहयोग की अपेक्षा है, ठीक है। आप सभी शेयर करेंगे, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, खूब सारा हार्ट दीजिए। तो आप लोग गजब लोग हो यार, कुछ बोलते ही नहीं हो। अनिमेश बोल रहे हैं परफेक्ट है सब कुछ करके, ठीक है। बाकी सभी फटाक से बता दो बढ़िया है कि नहीं सब, फिर आज चालू करेंगे। आज इस संभाग को खत्म कर देंगे, यूं तो कल ही करना था बट टेक्निकल ग्लिच के कारण नहीं कर पाया था, ठीक है। वीडियो भी ऑडियो भी अनिमेश बता रहे हैं सब क्लियर है करके। कविता बता रही, कविता गुड मॉर्निंग बोल रही हैं, उपासना गुड मॉर्निंग। आयुष क्या पूछ रहे हैं, ऊपर करिए थोड़ा सा कमेंट बॉक्स को। सर कहाँ है सर, इधर आगे का टेंशन मत लेते हैं। विजय निशद सब बढ़िया, ऑल ओके ऑल सेट। चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए जो लोग मुझसे आज पहली बार जुड़े हैं उनको मैं बता देता हूं कि एक्चुअली ये जो लगभग लगभग एक महीने का प्रोग्राम है, इसके माध्यम से पूरा cg-GS मैं आप लोगों को प्री के पॉइंट ऑफ व्यू से कवर करके दूंगा, ठीक है। इसको पहले भी बोला था, चार घंटा पढ़ाना पड़े तो चार घंटा पढ़ाऊंगा, छह पढ़ाना पड़े तो छह पढ़ाऊंगा, ठीक है। तो अभी ये शुरुआत है तो बहुत ज्यादा स्ट्रेस मत लेना, विश्वास रखना, मैं खत्म करा दूंगा। अब स्टार्टिंग में हम लोग क्या करें तो एक बार ना डिस्ट्रिक्ट्स का थोड़ा सा ओवरव्यू को देख ले रहे हैं, ताकि आगे जब पढ़े तब चीजें अच्छे से कनेक्ट हो पाए। और इसी क्रम में सबसे पहले सरगुजा संभाग को हमने पकड़ा था, तो सरगुजा संभाग का मैप मैंने बनाकर दिखाया था कि कैसा मैप है, उसके अंदर कौन-कौन से डिस्ट्रिक्ट्स हैं, और उनमें से एक एक डिस्ट्रिक्ट को अपन उठा के पढ़ रहे थे। इसी क्रम में कब कल हमने क्या किया था तो एमसीबी मनेन्द्रगढ़, चिरमिरी, भरतपुर और साथ में जो कोरिया डिस्ट्रिक्ट है हमारा, इसकी हमने पढ़ाई कंप्लीट कर ली थी। और उसके बाद मैंने क्या किया था, वीडियो को एंड कर दिया था। अच्छा, मैंने आपको यह भी बताया था कि हर एक वीडियो की शुरुआत में मैं एक साहित्यकार जो है वो आपको बता दूंगा। तो बस उसी क्रम में हम लोग आगे बढ़ जाते हैं।
और हम लोग क्या करते हैं तो सबसे पहले एक साहित्यकार जो है ना उनको देखते हैं। अब आज के साहित्यकार के लिए आपको एक भगवान का नाम याद रखना है, ठीक है। भगवान क्या है जी? तो भगवान श्याम। अब श्याम मतलब आप समझ जाओ किन की बात हो रही है, तो मुरली मनोहर श्री कृष्ण की बात हो रही है। अब भगवान श्याम असल में रूप किन के हैं? तो कृष्ण जी के। और कृष्ण जी का एक और अवतार कह लो, कौन? तो भगवान राम। तो क्या याद रखना सबसे पहले? भगवान श्याम और भगवान राम, ठीक है, बढ़िया बात है। अब भगवान राम के बारे में आप जानते हो, भगवान राम कैसे थे? बड़े भोले सौम्य स्वभाव के थे। तो श्याम से राम भगवान, और राम भगवान कैसे थे? भोले। अच्छा, अब राम भगवान से हम लोग बहुत प्रेम करते हैं, और प्रेम के लिए छत्तीसगढ़ में शब्द क्या है छत्तीसगढ़ी में प्रेम के लिए? मया। तभी तो बहुत सारा गाना लिखते हैं ना आजकल राम भगवान के बारे में। आजकल वो बहुत चल रहा है, आप लोग सुने होंगे, श्री राम जानकी बैठे हैं मेरे सीने में, तो वही वाले राम जी भोले हैं। हम क्या करते हैं उनसे बहुत मया करते हैं, बहुत प्रेम करते हैं। तो प्रेम पूर्वक हम लोग क्या करेंगे? भगवान राम की पूजा करेंगे, उनकी आरती करेंगे, ठीक है। और भोग में हम लोग क्या चढ़ाएंगे पता है? तो भोग में हम लोग चढ़ाएंगे लाई। क्या चढ़ाएंगे जी? लाई। तो ये पांच कीवर्ड्स अगर आपको याद हो गए तो आज का काम बन जाएगा, ठीक है। चलिए देखते हैं। सबसे पहले आते हैं हम लोग साहित्यकार पे। तो समझना साहित्यकार कौन है, तो पंडित श्याम लाल चतुर्वेदी। समझ में आया कि नहीं आया? तो पंडित श्यामलाल चतुर्वेदी जो हैं वो साहित्यकार हैं। अब इनकी रचनाओं पर आए तो सबसे पहले है राम वनवास। पहली रचना क्या याद रखना? राम वनवास। अगली रचना क्या है उनकी? तो भोले से याद रखना, भोलवा भोला राम बनी। समझ में आया? तो पंडित श्यामलाल चतुर्वेदी राम से राम वनवास है, भोले से मैंने बताया भोला भोल, भोलवा भोला राम बनीस। मया से याद रखना, मया के मोटरी। क्या याद रखोगे मया से? मया के मोटरी। और लाई से याद रखना पर्रा भर लाई, क्या याद रखोगे? पर्रा भर। अब ये है क्या क्या, तो ये भी बता देता हूं, देख लो जरा, ब्लू कलर से लिखता हूं, ठीक है। पर्रा भर लाई, तो ये असल में काव्य संग्रह है। क्या है ये? काव्य संग्रह। ब्लू कलर अच्छे से दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है, देख के बताना। सिमरन बोल रही all the best for your new channel, thank you so much Simran ji. ठीक है, ब्लू दिख रहा है कि नहीं, एक बार मैं वेट कर रहा हूं देखने के लिए, नहीं तो मैं कलर चेंज कर दूंगा। दिखत दिखत पीछे लागत मुला। जय जोहार, जय जोहार घलो करे, जय जोहार। उसके बाद भोलवा भोलाराम बनिस, ये असल में क्या है पता है? कहानी है ये। क्या है? कहानी। राम वनवास ये खंड काव्य है। तो ध्यान रखना, आजकल ना पीएससी क्या करता है पता है, रचना को दे देता है और पूछता है कि ये किस प्रकार की रचना है। तो राम वनवास खंड काव्य है, भोलवा भोला राम बनिस कहानी है। पर्रा भर लाई क्या है? काव्य संग्रह है। अब इस पर्रा भर लाई के बारे में एक चीज ध्यान रखना, असल में क्या है, पंडित श्यामलाल चतुर्वेदी ने एक गीत लिखा है, समझ में आया? गीत है बेटी के विदा। क्या है? विनय कुमार पाठक जी की बुक को पढ़ोगे ना तो ऐसा लिखा हुआ है, आपके द्वारा रचित बेटी के विदा संग्रहित है किसमें? पर्रा भर लाई। समझ में आया? तो ऐसा लिखा हुआ है डॉक्टर विनय कुमार पाठक की पुस्तक में, आपके द्वारा रचित बेटी के विदा यह जो गीत है ये संग्रहित है किसमें? पर्रा भर लाई में। लास्ट फैक्ट इनके बारे में आपको ध्यान ये रखना है कि वर्ष था 2018, 2018, जब इनको मिला क्या? पद्मश्री। समझ में आया? तो भारत सरकार के द्वारा वर्ष 2018 में इनको क्या दिया गया है? पद्मश्री दिया गया है। तो यहां पर हमने क्या किया, पंडित श्यामलाल चतुर्वेदी ये जो साहित्यकार हैं इनको पूरा पूरा कंप्लीट कर लिया। मैं ऐसी आशा करता हूं कि आप लोगों को बहुत प्रॉपरली ये समझ में आया है। अंकुश जी दिख रहा है, बोल रहे हैं ठीक, मतलब ब्लू कलर जो है वो अच्छे से दिख रहा है। कैसे यार आप लोग आज शेयर वेयर नहीं कर रहे हो? बहुत कम छात्र जो हैं इस वीडियो को देख रहे हैं, तो इसको बढ़िया से शेयर करिए आप लोग, ठीक है, बढ़िया शेयर करिए।
अच्छा, नेक्स्ट अब हम लोग क्या करेंगे, तो अपना सरगुजा संभाग जो है उसको पढ़ना शुरू करते हैं। तो अगर ऐसा कोई छात्र है जो कि मुझसे पहली बार जुड़ा है तो मैं उसको बता दूं कि कोई भी डिस्ट्रिक्ट जो है उसको मैं चार पॉइंट में पढ़ाता हूं। कितने पॉइंट में पढ़ाता हूं? चार। पहला जो पॉइंट है वो है क्या? प्रशासन, ठीक है, इंग्लिश में एडमिनिस्ट्रेशन। तो प्रशासन एडमिनिस्ट्रेशन में मैंने क्या बताया है कि हम लोग क्या देखेंगे, सबसे पहले विकासखंड देखेंगे, फिर जिले का मुख्यालय देखेंगे, नेशनल हाईवे देखेंगे, विधानसभा देखेंगे और लास्ट में क्या देखने वाले हैं, नगर निगम, म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन। नेक्स्ट जो है हम लोग क्या देखते हैं, डिस्ट्रिक्ट का इतिहास या डिस्ट्रिक्ट का हिस्ट्री। तो इसमें हम लोग क्या करते हैं, तो जिले का गठन देखते हैं, इसके साथ इसका मातृ जिला, पेरेंट डिस्ट्रिक्ट। तो कल का जो वीडियो था ना उसमें मैंने पूरे पूरे सरगुजा संभाग में जिलों के गठन को समझाया था। आप सभी से निवेदन है कि अगर आपने कल का वीडियो अटेंड नहीं किया है, नहीं देखा है, तो प्लीज उसे क्या करो, एक बार देख लो, जिला गठन वाला सेक्शन अच्छे से समझ में आ जाएगा। तो जिला के गठन के बाद हम लोग क्या करते हैं, तो हम लोग ये देखते हैं कि उस पर्टिकुलर डिस्ट्रिक्ट में हिस्टोरिकल पॉइंट ऑफ व्यू से कौन-कौन से लोकेशंस बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इसके बाद हम लोग क्या करेंगे, तो हम लोग अगला पॉइंट देखेंगे डिस्ट्रिक्ट का भूगोल, ज्योग्राफी। तो ज्योग्राफी में शुरुआत होती है जिले में चट्टान से कि किस प्रकार के चट्टान वहां पर मिलते हैं। चट्टान के बाद हम लोग वहां पर आते हैं किस पर, खनिज पर, मिनरल पर। उसके बाद हम लोग क्या देखेंगे, तो प्रमुख पर्वत वहां पर देखेंगे, नदियां देखेंगे, रिवर्स, जलप्रपात या वाटरफॉल देखेंगे, नदी के ऊपर परियोजना या प्रोजेक्ट्स देखेंगे, ठीक है। नेक्स्ट हम लोग क्या देखेंगे कि उस पर्टिकुलर जिले में कोई इंडस्ट्रियल एरिया है क्या, उसके अलावा कोई इंडस्ट्री है क्या, ये भी हम लोग देखने वाले हैं। इसके बाद हम लोग क्या करते हैं, तो उस जिले में पर्टिकुलरली नेशनल पार्क या वाइल्ड लाइफ सेंचुरी को भी अपन देख लेते हैं। और फाइनली हम लोग क्या करेंगे जी, तो हम लोग देखते हैं लास्ट पॉइंट, जनजाति एवं पर्यटन। तो ये जो पॉइंट है ना, बड़ा सेल्फ एक्सप्लेनेटरी टाइप का पॉइंट है ये, आप सब समझ जाओगे कि इसमें क्या देखेंगे। तो डिस्ट्रिक्ट में कौन सी ट्राइब मिल जाएगी और टूरिज्म के पॉइंट ऑफ व्यू से कौन-कौन से लोकेशंस जो है वहां पर क्या है, इंपॉर्टेंट है। क्लियर है? तो बेसिक स्टोरी ऐसी है कि इस प्रकार से हर एक जिले को हमको क्या करना है, पढ़ लेना है। तो शुरुआत करते हैं आज के पहले जिले से। जिले का नाम क्या है? जिले का नाम है सूरजपुर। ठीक है, एक बार ना सूरजपुर के मैप को पहले इंपोर्ट कर लिया जाए।
हम्म, ये आ गया अपना सूरजपुर, ठीक है। चलो भाई, सूरजपुर ये जो डिस्ट्रिक्ट है इसका थोड़ा मैप अपन बड़ा करें, और बड़ा करने के बाद क्या करते हैं भैया, तो इसके जो अड़ोसी पड़ोसी है ना इसको देख लेते हैं। अड़ोसी पड़ोसी देखने के लिए क्या करना, तो दक्षिण साउथ की तरफ से ऐसी दो लाइंस लेना, ये डैश लाइंस है मतलब बॉर्डर्स हैं, ठीक है। इसके नॉर्थ उत्तर के तरफ से भी ऐसे डैश वाली लाइन ले लेना, और इसके ईस्ट पूर्व के तरफ से भी आप लोग क्या करेंगे, एक लाइन ऐसी ले लेंगे। तो नॉर्थ की तरफ से दो ले ली, साउथ की तरफ से दो ले ली, ईस्ट की तरफ से एक ले ली। तो यहां पर भैया अपन ने डिस्ट्रिक्ट के बॉर्डर्स को आसपास देख लिया। अब ये हैं कौन कौन से जिले या कौन कौन से राज्य हैं इसको भी समझ लेते हैं। तो देखिए सबसे पहले अगर एकदम दक्षिण से बात करूं, साउथ से, तो ये जो सूरजपुर डिस्ट्रिक्ट है ना, ये बॉर्डर करता है किसको पता है, तो हमारे कोरबा डिस्ट्रिक्ट को। किसको बॉर्डर करता है? कोरबा को। अब क्लॉकवाइज आगे बढ़ जाएंगे तो सूरजपुर के वेस्ट या पश्चिम के तरफ ये जो कागार है ये किसके साथ बॉर्डर करता है पता है? तो ये बॉर्डर करता है अपने कोरिया जिला के साथ। अब आप लोग गलत मैप पढ़े होंगे, सुने होंगे जो मैं बताया था कल, तो आपको ऊपर कोरिया दिखेगा और नीचे क्या दिखेगा, मनेन्द्रगढ़, चिरमिरी, भरतपुर। तो कल इस चीज को मैं एक्सप्लेन किया था कि ध्यान रखना, मैप बनाकर बताया था इस प्रकार से कि अगर ये हमारा मनेन्द्रगढ़, चिरमिरी, भरतपुर है तो कोरिया भी पूरा ऐसे नीचे तक है, आधा मत काटना, समझे। कल भी बताया था, आज भी बता रहा हूं। अच्छा, इसके बाद भी जैसे नहीं समझ में आ रहा है तो मैं बता रहा हूं हम लोग का सेंटर कहाँ है। अनुपम गार्डन के सामने एक तो तोप लगा है, समझ में आया नहीं, उससे उड़ाते नहीं है हम लोग आदमी लोग को। उसके बगल में केएफसी है जहां मुर्गा सब लोग को भारी पसंद आता है, तो उसी केएफसी के ऊपर फर्स्ट फ्लोर पे Dhara GS के नाम से खुल गया हम लोग का कोचिंग, वहां आ जाना, मैं मिल जाऊंगा, ठीक है। तुम लोग को मैं समझा दूंगा कैसे है, और नहीं समझ में आएगा तो थोड़ा सा पेट्रोल डलाएंगे, हजार दो हजार का, चल देंगे कोरिया और जाग देख लेंगे, तब थोड़ी गलत हो जाएगा, ठीक है। चलो क्लॉकवाइज आगे बढ़ोगे तो सूरजपुर अपने उत्तर नॉर्थ की तरफ मध्य प्रदेश के साथ बॉर्डर करता है। किसके साथ करता है? एमपी। उसके बाद आगे बढ़ जाओ तो ये बॉर्डर अपना है बलरामपुर के साथ। फाइनली जो बच गया वो क्या है अपना सरगुजा, समझ गए। तो ये क्या किया अपन ने, बढ़िया इस मैप को समझ लिया। कौन सा जिला है? जिला सूरजपुर, ठीक है। अब क्या किया जाए तो एडमिनिस्ट्रेशन में, प्रशासन में सबसे पहले देखा जाए पहला पॉइंट क्या है, तो मैंने बताया है विकास खंडों से शुरुआत करेंगे। तो विकास खंड देखते हैं इस जिले में कितने हैं, तो है संख्या में छह। कितने हैं? छह। शुरू किया जाए तो ऊपर की तरफ एक विकास खंड मिलेगा, ठीक है, ये मौली धागा घलो लिखा जाते थे, थोड़ा संदर करन दो, डबल डबल हो जाही। हम्म तो ये हुआ एक ओड़गी, ठीक है। फिर नीचे आए, अगला विकास खंड मिल जाएगा, नाम है इसका भैया थान, ओड़गी भैया थान। अगला विकास खंड ये मिलेगा बलरामपुर से लगा हुआ, बलरामपुर जिले से लगा हुआ, नाम है प्रतापपुर। क्या है? प्रतापपुर। ओड़गी भैया थान प्रतापपुर। अब इसके बाद नीचे आएंगे तो अगला विकास खंड मिलेगा हमें। अच्छा, अब ये जो विकास खंड है इसको मैं बॉक्स बना रहा हूं, मतलब ये जिले का मुख्यालय भी है, डिस्ट्रिक्ट का हेडक्वार्टर्स भी है। नाम है इसका सूरजपुर। तो कितना हो गया? ओड़गी, भैयाथान, प्रतापपुर, सूरजपुर। फिर इसके बाद दो विकास खंड नीचे हैं, एक है रामानुज नगर, करना ना, गंज मत कर देना, बलरामपुर पहुंच जाओगे। और रामानुज नगर के बाद नेक्स्ट क्या है? प्रेमनगर। ठीक है, तो हो गए छह, एक दो तीन चार पांच छह। क्या क्या है? ओड़गी, भैया थान, उसके बाद क्या है? प्रतापपुर, सूरजपुर, फिर क्या है? रामानुज नगर, प्रेमनगर। तो ये छह ब्लॉक्स हैं, छह विकास खंड है। अच्छा, डिस्ट्रिक्ट का हेडक्वार्टर्स क्या है? तो हेडक्वार्टर्स हमने देख लिया सूरजपुर। अब बात करते हैं नेशनल हाईवे की। तो ध्यान रखना, कल भी आपको मैंने बताया था नेशनल हाईवे 43 के बारे में। नेशनल हाईवे 43 के बारे में मैंने क्या बताया था यार आप लोगों को? तो मैंने बताया था कि नेशनल हाईवे नंबर 43 तिरालीस कहां से कहां तक जाता है? गुलगंज से चाईबासा। गुलगंज कहां है? एमपी। चाईबासा कहां है? झारखंड। छत्तीसगढ़ में लंबाई कितनी है? 353 किलोमीटर। तो ये बेसिकली होता क्या है पता है? एक मैप छोटा सा बना के बता ही देता हूं तुम लोगों को। ये सरगुजा संभाग है अपना, एमसीबी, कोरिया, सूरजपुर, ऊपर का बलरामपुर लिख देता हूं, एमसीबी, कोरिया, सूरजपुर, बलरामपुर, सरगुजा और जशपुर। अब ये जो अपना नेशनल हाईवे नंबर 43 है, ये आ रहा है एमपी से एंटर किया सबसे पहले मनेन्द्रगढ़, मनेन्द्रगढ़ के बाद ये पहुंचता कहाँ है, बैकुंठपुर, उसके बाद ये पहुंचता है सूरजपुर और फिर सीधा सरगुजा जिला में निकल जाता है। अब सरगुजा जिला में कहाँ घूमेगा इसको अपन जब सरगुजा डिस्ट्रिक्ट पढ़ेंगे तब देखेंगे। अभी के लिए क्या समझे कि 43 सूरजपुर को क्रॉस करके निकल रहा है। तो क्या किया जाए, आया जाए यहां पर और इसके बाद अपन के द्वारा यहां पर बना दिया जाए 43 कोरिया डिस्ट्रिक्ट से आ रहा है, रहा रहा कोरिया डिस्ट्रिक्ट से आ रहा है, सूरजपुर होते हुए कहां चला गया, सरगुजा डिस्ट्रिक्ट। क्या नाम हैगा, नेशनल हाईवे 43। समझ में आया? तो अभी तक प्रशासन एडमिनिस्ट्रेशन में क्या देख लियो, विकासखंड देख लिया हो, जिले का मुख्यालय देख लिया हो, हेडक्वार्टर्स, उसके बाद क्या देख लिया हो यार, नेशनल हाईवे। अब क्या किया जाए तो नेक्स्ट जो पॉइंट है ना उसमें मैं आपको बताता हूं कि इस जिले में विधानसभा, तो विधानसभा के लिए फिर से एक मैप ले लेते हैं ना। तो कल क्या है बहुत दिक्कत हो रहा था ना, तो मैं आज मैप को सबको क्या किया हूं, ड्राइव में डाल के रख दिया हूं ताकि समस्या ही मत हो। अब इस जिले में अगर आप देखोगे ना, आपको तीन विधानसभा का विस्तार दिख जाएगा, ठीक है। कैसे कैसे है भाई तीन विधानसभा का विस्तार, तो इस प्रकार से, ठीक। पहली विधानसभा जो दिखेगी ये दिखेगी आपको भटगांव, क्या दिखेगी, भटगांव। अगली विधानसभा दिखेगी प्रतापपुर। अब ध्यान रखना ये जो प्रतापपुर विधानसभा है ना, इसका विस्तार एक्सटेंशन ना सिर्फ सूरजपुर जिले में है बल्कि बलरामपुर जिले में भी। मतलब ये प्रतापपुर विधानसभा हमको कहां दिखेगी, तो सूरजपुर में दिखेगी, साथ में बलरामपुर में भी <coughs> दिखेगी। आ, मिशु बोले सर ऑनलाइन कोर्स बाइलिंगुअल है ना? Yes Mishu, it will be bilingual, don't worry about that, ठीक है। मैं खुद इंग्लिश मीडियम से ही हूं तो इंग्लिश मीडियम में तुमको कोई टेंशन नहीं आने वाला है, उसके लिए मैं बैठा हूं, ठीक है। चलिए, शुभम वर्मा बोल रहे हैं बेस्ट क्लास, अरे बहुत बहुत धन्यवाद भाई शुभम। तो भटगांव है, प्रतापपुर है, नीचे जो विधानसभा दिखेगी ना वो प्रेमनगर है। क्या है? प्रेमनगर। अब हमारे यहाँ नब्बे ठो विधानसभा है और नब्बे विधानसभा मतलब नब्बे ठो विधायक, तो क्या हम सभी विधायकों के नाम याद रख सकते हैं क्या? नहीं। तो किनको किनको देखेंगे, कल भी बताया था। या तो ऐसे विधायक जो किसी प्रमुख पद पर हों, जैसे कि मंत्री के पद पर, या तो ऐसा है स्पीकर हो, स्पीकर प्रोटेम हो, ठीक है, या ऐसे विधायक जो कि क्या हो, महिला। तो इन्हीं दो कैटेगरीज में अपन याद रख सकते हैं, ठीक है। सब थोड़ी नब्बे नब्बे रटते रहेंगे हम लोग, तो ध्यान रखना। सबसे पहले भटगांव से विधायक कौन है? श्रीमती लक्ष्मी राजवाड़े जी, समझ में आया? और ये क्या है, छत्तीसगढ़ में महिला बाल विकास मंत्री हैं। तो श्रीमती लक्ष्मी राजवाड़े जी महिला बाल विकास मंत्री छत्तीसगढ़ की विधानसभा कौन सी है इनकी? भटगांव, ठीक है। प्रतापपुर, यहां से भी एक महिला विधायक हैं, क्या नाम है? श्रीमती शकुंतला सिंह पोर्ते जी, ठीक है। पार्टी कहोगे तो इनकी भी भारतीय जनता पार्टी है और इनकी भी कौन सी पार्टी है? भारतीय जनता पार्टी। क्लियर है? तो प्रतापपुर से श्रीमती शकुंतला सिंह पोर्ते जी महिला विधायक, भटगांव से महिला विधायक श्रीमती लक्ष्मी राजवाड़े जी, वर्तमान में लक्ष्मी राजवाड़े जी क्या है? तो महिला बाल विकास मंत्री है छत्तीसगढ़ शासन में। क्लियर है? तो यहां पर पहला पॉइंट एडमिनिस्ट्रेशन, प्रशासन, ये समाप्त हो जाता है, ये खत्म हो जाता है, ठीक है। अब नेक्स्ट हम लोग क्या करेंगे, तो जिले का गठन देखेंगे, क्योंकि अगला पॉइंट अपना इतिहास है। तो ध्यान रखना, पिछली क्लास में ऑलरेडी आपको बता चुका हूं, यहां पर लिख देता हूं, ऐसा ग्रीन दिख रहा है कि नहीं यार, पहले मेरे को बताओ तो, ग्रीन दिख रहा है कि नहीं? ग्रीन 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 नहीं दिखत पीछे लागत मोला, कोई बात नहीं, डार्क ग्रीन ले लेते हैं, आप घर का खेती है जी। अच्छा वहां पे तुम लोग का लोगो भी आ रहा है ना, चलो यहाँ लिखता हूँ। तो ना हमारा जो जिला गठन है ना, कौन से जिले का? सूरजपुर का। ये वर्ष था 2012। कौन से वर्ष में सूरजपुर का जिला गठन हुआ? 2012 में। इसका मातृ जिला, अंग्रेजी में क्या बोलोगे? पेरेंट डिस्ट्रिक्ट। मातृ जिला पेरेंट डिस्ट्रिक्ट क्या था? सरगुजा। क्लियर है? मातृ जिला पेरेंट डिस्ट्रिक्ट क्या था? सरगुजा। अब ऐतिहासिक दृष्टिकोण से, हिस्टोरिकल पॉइंट ऑफ व्यू से कोई इंपॉर्टेंट लोकेशन यहां पर, तो उसके लिए ध्यान रखना, असल में ऐतिहासिक दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण यहां पर एक पर्वत है, ठीक है। ये पर्वत आप लेना किधर? होडगी जो है ना उसके नॉर्थ की तरफ, किधर? उत्तर की तरफ।
गड़बड़ हो जाते हैं। अरे तो जहां छू रहा हूं वहीं नहीं रहा। चलो आगे, नाम है इसका एस लिख देता हूं ग्रीन कलर से, नाम है सीता लेखनी, यहां पर लिख दे रहा हूं, ठीक है, सीता लेखनी। तो 2017 का जो प्री हुआ था ना, उसमें क्वेश्चन आया था, सीता लेखनी पर्वत छत्तीसगढ़ के किस जिले में स्थित है, कौन से डिस्ट्रिक्ट में सिचुएटेड है? आंसर क्या होगा? आंसर होगा सूरजपुर। तो ध्यान रखना, ये जो सीता लेखनी पर्वत है ना, इसका संबंध किससे है? रामायण से। तो कल बेसिकली जब हम लोग पढ़ रहे थे और हम लोग क्या देखे थे, सीतामढ़ी हर चौका, तब मैंने आपको बताया था कि भगवान राम, लक्ष्मण जी और माता सीता अपने वनवास काल में इस क्षेत्र में घूम रहे थे। समझ में आया? लगभग लगभग अपने वनवास का 11 वर्ष का समय इन्होंने इस छत्तीसगढ़ के क्षेत्र में अलग अलग जगहों पर घूमकर बिताया था। इसी क्रम में ये लोग पहुंचते कहां पर हैं? सीता लेखनी। अब सीता लेखनी की कहानी ऐसी है कि सीता लेखनी में ना माता सीता के पैर पे कांटा लग जाता है, तो भगवान राम माता सीता को ऐसा कहते हैं कि तुम यहां पर क्या करो, विश्राम करो, और लक्ष्मण जी को उनकी देखरेख के लिए वहीं पर छोड़ देते हैं, और भगवान राम आगे निकल जाते हैं ताकि कोई ऐसी जगह ढूंढ सके जहां पर ये सब लोग मिलकर क्या कर सकें, विश्राम कर सकें। तो जब भगवान राम चले गए होते हैं, माता सीता और लक्ष्मण जी बैठे होते हैं, तब माता सीता लक्ष्मण जी से यहां पर लिखना सीखती हैं। ऐसा कहानी है ना, और ये कहानी मैं बिल्कुल नहीं बनाया हूं, समझ में आया? जैसा पढ़ा हूं वैसा बता रहा हूं। तो इस जगह पर लक्ष्मण जी ने माता सीता को क्या किया, लिखना सिखाया, इसीलिए नाम पड़ा सीता लेखनी। आज भी आप सीता लेखनी जाएंगे तो आपको ना शंख लिपि, शंख स्क्रिप्ट इंग्लिश में बोलेंगे, समझ में आया? इसमें कुछ लिखा हुआ दिख जाएगा, समझ में आया? तो शंख लिपि, शंख स्क्रिप्ट जो है इसमें कुछ लिखा हुआ आपको दिख जाएगा। तो अगर इस कहानी को हम सत्य मानते हैं तो पहली फुर्सत में सीता लेखनी चल दो और जाक वहां पांव पर के आ जाओ। क्यों? साक्षात माता सीता लिखी है, पांव पर तर जाओगे जी, ठीक है। तो इसके इतिहास में इतना ही है, शंख लिपि सीता लेखनी से, जिले का गठन 2012, मातृ जिला पेरेंट डिस्ट्रिक्ट सरगुजा। यहां पर हिस्ट्री, इतिहास सूरजपुर डिस्ट्रिक्ट का क्या हो जाता है, फिनिश हो जाता है। अब अपन क्या करें, आ जाते हैं इसके भूगोल पर। इसी में लिख देता हूं, कोई दिक्कत नहीं है। भूगोल को क्या किया जाए, तो थोड़ा सा ना डार्क ब्लू टाइप का कलर यूज करता हूं, उसमें लिखता हूं। तो इसमें सबसे पहले हमको जो दिखेगा ना वो रहेगा क्या, चट्टान।
या रॉक। तो चट्टान यहां पर भी क्या है? गोंडवाना, जो कि हमने कल देखा था एमसीबी और कोरिया में। गोंडवाना चट्टान के बारे में कल भी आपको बताया था कि 35 से 27 करोड़ वर्ष पूर्व, करोड़ ईयर्स अगो इस चट्टान का निर्माण हुआ। चट्टान कैसा है? अवसादी है, सेडिमेंट्री नेचर का है। फिर मैंने आपको क्या बताया था कि इंडिया में, भारत में आर्थिक दृष्टिकोण से सबसे महत्वपूर्ण चट्टान कौन सा है? गोंडवाना है। इकोनॉमिक पॉइंट ऑफ व्यू से इंडिया में मोस्ट इंपॉर्टेंट रॉक कौन सा है? गोंडवाना है। और गोंडवाना से जो प्रमुख खनिज मिनरल हमें मिलता है वो क्या है? कोयला है। क्या है? कोल। अब ऐसा तो नहीं है कि तुम लोग सूरजपुर जाओगे तो कोयला हवा मुड़ रहा होगा, आमोल पकड़ ले के, पॉसिबल नहीं है ना। तो कोयला जो है उसका क्या होगा, वहां पर भंडारण होगा, रिजर्व होगा। तो भंडारण रिजर्व कोयले का कहां कहां पर है, तो मैं लिखूंगा ना तो दो तीन लोग का भौं चढ़ जाएगा, इससे पहले से बोल रहा हूं, लिखने देना फिर समझा दूंगा। तो क्या क्या है, तो सबसे पहले है सोनहट, फिर है झिलमिली, फिर है हसदेव अरंड, फाइनली विश्रामपुर। विश्रामपुर के बारे में जानना, S E C L South East Coalfields Limited का ये क्या है, सब हेडक्वार्टर्स। क्या? विश्रामपुर। अब आप लोग कहोगे सर सोनहट, झिलमिली, हसदेव अरंड, इसको तो ऑलरेडी अविभाजित कोरिया जिले में जो था खनिज का भंडारण उसमें देख लिए हैं। मैं बोलूंगा एकदम ठीक बोल रहे हो, लेकिन क्या है, खनिज भंडारण को भगवान आंख नहीं दिया है ना कि जैसे जिला खत्म हो तुम उस पार मत जाना। अब भंडारण बड़ा है, दो जिले में आता है, समझ में आ गया ना, तो अननेसरी का स्ट्रेस मत लेना। तो सोनहट कोयला भंडारण क्षेत्र इतना बड़ा है कि न सिर्फ अविभाजित कोरिया जिले में बल्कि सूरजपुर में भी फैला हुआ है। हसदेव अरंड तो इतना बड़ा है कि अनडिवाइडेड कोरिया में है, सूरजपुर में है, कोरबा में भी है। हसदेव अरंड इतना बड़ा है, समझ में आया। तो ये पहले हमने देख लिया कौन सा रॉक है, उसमें कौन सा मिनरल है, मिनरल का रिजर्व क्या है। नेक्स्ट ध्यान रखना, पर्वत या हिल। तो एक पर्वत तो देख लियो यार, सीता लेखनी। अगला जो पर्वत है, अगला जो हिल है ना, वो बिल्कुल भैया थान से लगा हुआ है। ये थोड़ा सा हिट एंड ट्रायल वाला हो जाता है मेरा, इधर छूता हूं अंते बन जाता है, कोई बात नहीं। अगला जो पर्वत है ना, ये भैया थान के पास है। जे लिख रहा हूं, जे से जोकर नहीं है, जे से क्या है, जमड़ी जमारी। हिल का नाम है, पर्वत का नाम है। क्या नाम है? जमड़ी जमारी पर्वत। यहां पर लिख देता हूं, यहां पर जगह है। अब ये जो हमारा जमड़ी जमारी पर्वत है, नाम एकदम उटपुटांग नहीं है, जमड़ी जमारी। इसके ऊपर एक पर्वत है जिसका नाम है, इसके ऊपर एक तो पत्थर है जी, पर्वत क्या, पर्वत के ऊपर थोड़ी पर्वत हो जाएगा, तो जमड़ी जमाड़ी पर्वत है, इसके ऊपर एक पत्थर है जिसका नाम है क्या, डुगडुगी पत्थर। क्या है? डुगडुगी पत्थर। अब आप लोग मन में आएगा सोचोगे एक ऐसा उटपुटांग टाइप का नाम है डुगडुगी पत्थर, तो ध्यान रखना इस पत्थर को मारने से डुगडुग डुगडुग का आवाज आता है। कैसा आता है? डुगडुग आवाज आता है, इसलिए डुगडुगी पत्थर। हम लोग छत्तीसगढ़िया लोग जो है ना ज्यादा टेंशन नहीं पालते। हमारे यहाँ दो ठो पत्थर है स्पेशल टाइप का, एक पत्थर को मारते हैं डुगडुग डुगडुग आवाज आता है तो उसका नाम रख दिया डुगडुगी पत्थर। एक पत्थर को मारते हैं ठिन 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 आवाज आता है तो उसका नाम क्या रख दिए? ठिनठिनी पत्थर। समझ में आया? तो डुगडुगी पत्थर और ठिनठिनी पत्थर। तो ठिनठिनी जो है उसको हम लोग सरगुजा डिस्ट्रिक्ट में देखेंगे, डुगडुगी यहीं पर है। क्लियर है? तो ये हमने क्या देख लिया यार, ये देख लिया पर्वत या हिल। अब नेक्स्ट ध्यान देना, अगला पॉइंट आता है रिवर, नदी। अब देखो नदियों की अगर मैं बात करूं ना, तो अगर हम ये सोचें कि कोई पर्टिकुलर इंपॉर्टेंट रिवर का उद्गम ओरिजिन इस सूरजपुर डिस्ट्रिक्ट से होता है, तो ऐसा नहीं है। समझ में आया? लेकिन हाँ, क्या कोई महत्वपूर्ण नदी यहां से प्रवाहित फ्लो होती है? तो बिल्कुल होती है। तो एक नदी है जिसका नाम रिहंद है। समझ में आया? अब ये रिहंद का उद्गम सरगुजा में देखेंगे, ये आगे चलकर आती है, सूरजपुर इसके तट पर है, भैया थान इसके तट पर है, और ये नदी आगे चल के थोड़ा सा बॉर्डर भी क्रिएट करती है, किसका किसका? तो ये सूरजपुर और ये बलरामपुर का। एरो बना देंगे तो फ्लो का डायरेक्शन भी अपने दिखेगा, दक्षिण से उत्तर की तरफ जा रही है नदी। क्या नाम है? रिहंद। क्या नाम है नदी का? रिहंद। समझ में आया? ठीक बात है। रिहंद की दो सहायक हमें मिल जाएगी ट्रिब्यूटरी। मैंने आपको कल भी बताया था कि जो ट्रिब्यूटरी है इसको मैं कैसे बनाऊंगा, डैश में बनाऊंगा ताकि कंफ्यूजन ना हो। अब एक ट्रिब्यूटरी का नाम है महान, जैसे कि आप सभी हैं, और दूसरे का नाम है मोरन। एक का नाम क्या है? महान, और दूसरे का नाम क्या है? मोरन। तो ये दो ट्रिब्यूटरीज हैं, ठीक है। एक सेकेंड यार, नेक्स्ट। अब नदियों के बाद जलप्रपातों पर बात करें तो जलप्रपात को ना कोई अलग कलर ले लेता हूं, पर्पल कलर ले लेता हूं, इससे लिखता हूं। तो ये जो रिहंद नदी है ना, इस रिहंद नदी के ऊपर एक जलप्रपात है, बिल्कुल एकदम इस जिले के नॉर्थ की तरफ, ठीक है। नाम है रकस गंडा। समझ में आया? तो आप इसे रक्स गंडा बोल दें, लेकिन जब उत्तरी छत्तीसगढ़ में जाएंगे ना तो वहां के स्थानीय लोग, लोकल लोग इसको रकस गंडा या राकस गंडा बोलते हैं। तो इन एनी केस रिहंद नदी, कौन सा जलप्रपात? रकस गंडा। क्लियर है? अच्छा, नेक्स्ट अगर अपन देखें ना तो अगले जलप्रपातों में हमें इस महान के ऊपर दो जलप्रपात मिलेगा या दो जलप्रपात मिलेंगे। एक का नाम है सरासोर और दूसरे का नाम क्या है? महान। तो दो वाटरफॉल्स हैं, सरासोर और महान। तो तीन वाटरफॉल देख लिए, रकसगंडा, सरासोर, महान। अब नेक्स्ट अगर वाटरफॉल्स की अपन बात करेंगे ना तो ये जो रामानुज नगर देख रहे हो, इसके आप साउथ ईस्ट में आओगे आपको अगला जलप्रपात मिल जाएगा कुमेली घाट। अब आप लोग कहोगे सर बाकी जलप्रपात जो है रिवर्स ये वाटरफॉल्स हैं, इसमें आपने नदी बता दी है, कुमेली घाट में आपने कोई नदी नहीं बताई है। तो इसके लिए आपको एक चीज को बड़े अच्छे से समझना होगा कि ये जो क्षेत्र है पर्वतीय और पठारी है, हिली है और प्लेट्यू लाइक है, जिसके कारण बारिश के मौसम में बहुत सारी लोकल स्ट्रीम्स, छोटी मोटी सरिताएं जो है यहां से बहती हैं और इन पर जलप्रपात बन जाते हैं। अब जलप्रपात तो टूरिज्म के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत महत्वपूर्ण है तो फेमस हो जाते हैं, लेकिन सरिताएं आमतौर पर बारिश के बाद सूख जाती हैं। एक क्लासिक एग्जांपल आपको बताता हूं, जतमई घटारानी। आप में से मैक्सिमम लोग गए होंगे, तो जतमई घटारानी आप स्वयं बताओ कौन सी नदी के ऊपर है? नहीं पता नदी के ऊपर, क्यों? क्योंकि वो लोकल स्ट्रीम के ऊपर है। इसलिए देखना क्या बोलते हैं, जतमई घटारानी जब <coughs> जाना है तो कब जाना? बरसात के समय जाना, तो अच्छा पानी मिलेगा, गर्मी में जाओगे तो कुछ नहीं मिलेगा। समझ गया कि नहीं समझ गए? तो ध्यान रखना इस बात को। तो ऐसा ही एक जलप्रपात है कुमेली घाट। नेक्स्ट ध्यान रखना, एक जलप्रपात है, ये ओड़गी है ना, इसके साउथ ईस्ट में आएगा, नाम है लफरी। क्या नाम है? लफरी। ये भी लोकल स्ट्रीम के ऊपर, स्थानीय सरिता के ऊपर। इसके अलावा दो जलप्रपात है जिसका लोकेशन भी आपको नहीं मिलेगा, एक है पाक और दूसरा तुर्रा। तो प्री में पूछ देगा, इसलिए रट दे रहना। तो कौन कौन सा वाटरफॉल हो गया? रक्सगंडा रिहंद के ऊपर, उसके बाद महान नदी पर महान है, सरासोर है, कुमेली घाट है, लफरी है, बांक है, तुर्रा है। I hope आप लोग यहां तक समझ गए होंगे। तो वाटरफॉल्स हो गए। वाटरफॉल के बाद क्या इस जिले में कोई बहुत इंपॉर्टेंट परियोजना या प्रोजेक्ट नदी के ऊपर है? तो ऐसा नहीं है। नेक्स्ट ज्योग्राफी में अगला पॉइंट क्या होता है? तो अगला जो पॉइंट था ना, उसमें हम लोग देखते थे कि ये जो डिस्ट्रिक्ट है अपना, इसमें कोई इंपॉर्टेंट इंडस्ट्रियल एरिया, तो इंडस्ट्रियल एरिया है नयनपुर गिरिवरगंज। तो इंडस्ट्रियल एरिया, औद्योगिक क्षेत्र क्या है? नयनपुर गिरिवरगंज है। और महत्वपूर्ण उद्योग की बात करोगे तो ध्यान रखना ये जो प्रतापपुर है ना, इसके दक्षिण साउथ की तरफ आ जाओगे आपको एक जगह मिल जाएगी, एरो करके लिख दे रहा हूं, नाम है केरता। और ये जो केरता है ना, यहां पर है मां महामाया सहकारी कोऑपरेटिव शुगर मिल या शक्कर कारखाना। समझ में आया? मां महामाया सहकारी शक्कर कारखाना कहां पर है? केरता, प्रतापपुर के दक्षिण की तरफ, साउथ की तरफ। तो ये हमने क्या किया, तो ज्योग्राफी में अगला पॉइंट इंडस्ट्रियल एरिया और इंडस्ट्री को भी देख लिया। अंततः ज्योग्राफी में क्या बच जाता है? <laughs> तो बच जाता है लास्ट में नेशनल पार्क या वाइल्ड लाइफ सेंचुरी। तो ये जो अपना सूरजपुर जिला है ना, इसमें है Tamor Pingla wildlife sanctuary, Tamor Pingla W L S wildlife sanctuary. अब ध्यान आपको ये रखना है कि तमोर पिंगला वाइल्ड लाइफ सेंचुरी 1978 में बना। इसका क्षेत्रफल एरिया कितना है, तो ऐसे लिख देता हूं 608 स्क्वायर किलोमीटर, 608 वर्ग किलोमीटर। और 608 वर्ग किलोमीटर के साथ ये छत्तीसगढ़ का क्या है, लार्जेस्ट वाइल्ड लाइफ सेंचुरी। तो तमोर पिंगला वन्यजीव अभ्यारण्य 1978 में बना है, क्षेत्रफल 608 स्क्वायर किलोमीटर है, छत्तीसगढ़ का लार्जेस्ट वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है तमोर पिंगला। I hope आप लोग यहां तक समझ गए होंगे। यहां तक अगर समझ गए तो ज्योग्राफी वाला सेक्शन क्या हो चुका है, खत्म हो चुका है। ठीक है, फाइनली हम लोग इस जिले में लास्ट पॉइंट पर आते हैं, जनजाति एवं पर्यटन, ट्राइब्स एंड टूरिज्म। इसको ना क्या रंग से लिखूं यार, पिंक कलर से लिख देता हूं ऐसा। तो जनजाति पंडो है, ट्राइब क्या है, पंडो, जो यहां पर मिल जाती है। और पर्यटन टूरिज्म की अगर बात करोगे तो ध्यान रखना ये जो प्रतापपुर है इसके नॉर्थ उत्तर की तरफ आओगे आपको मिलेगा शिवपुर। अब ये जो शिवपुर है ना, यहां पर है प्राचीन शिव मंदिर, एंशिएंट शिव टेम्पल, कहां पर, शिवपुर में। ठीक है, नेक्स्ट सूरजपुर की बात करोगे तो सूरजपुर में है पाताल भैरवी मंदिर, पाताल भैरवी टेंपल है। कहां पर है? सूरजपुर। तो शिवपुर देख लिया, सूरजपुर देख लिया। नेक्स्ट ध्यान रखना, पर्यटन में आगे सरासोर है। सरासोर में क्या है? तो यहां पर है राम सीता लक्ष्मण मंदिर या लक्ष्मण टेम्पल। और लास्ट में ये जो ओड़गी है ना, आप आ जाना इसके वेस्ट पश्चिम की तरफ, आपको मिलेगा कुदरगढ़। और ये जो कुदरगढ़ है यहां पर है बाघेश्वरी देवी, बाघेश्वरी देवी का मंदिर है ये, ठीक है। इनको कुदरगढ़हीन देवी भी बोलते हैं। लास्ट ईयर का जो चैत्र नवरात्रि था ना, तो यहीं बघवा निकला था और हबक दिया था एक जन को जो जा रहा था क्या करने के लिए, पूजा करने के लिए, उसी हबक दिया था, ठीक है। चलो, तो यहां पर सूरजपुर डिस्ट्रिक्ट खत्म हो जाता है। बट एक पॉइंट यहां पर ऐड करता हूं। देखो यहां पर एक जनजाति आई है पंडो। पंडो जो है ना, ये बेसिकली क्या है पता है? तो पंडो एक विशेष पिछड़ी जनजाति है। तो पंडो क्या है? विशेष पिछड़ी जनजाति। अंग्रेजी में क्या बोलोगे? Particular particularly vulnerable tribal group, PVTG. तो पर्टिकुलरली वल्नरेबल ट्राइबल ग्रुप, विशेष पिछड़ी जनजातियां कौन सी जनजातियां होती हैं? तो बेसिकली ऐसी जनजातियां हैं जिनमें इनकी जो जनसंख्या है उसकी वृद्धि दर शून्य हो, मतलब जनसंख्या बढ़ नहीं रही हो, ऐसा हो सकता है कि घट रही हो, साक्षरता नहीं है, आर्थिक रूप से पिछड़ापन बहुत है, तो इन्हीं को घोषित किया जाता है। छत्तीसगढ़ में ध्यान रखना सात विशेष पिछड़ी जनजाति है, पांच जो है वो केंद्र सरकार के द्वारा घोषित है और दो जो है वो राज्य सरकार के द्वारा। पांच सेंट्रल गवर्नमेंट, दो स्टेट गवर्नमेंट। अब पांच जो सेंट्रल है ना, उसके लिए एक ठो फोटो बनाता हूं, तुम लोग को याद हो जाएगा। तो क्या करना, एक जन आदमी बनाना, ये मेरे को ब्लू में ना डर लग रहा है कि ये नहीं दिख रहा होगा करके पिंक से करता हूं। एक ना ये आदमी बनाना, अब ये जो आदमी है ये इसका शरीर है, ठीक है, ये इसका हाथ है बढ़िया सा ऐसा, मेरा ड्राइंग गंदा है ना, और फिर ये क्या है, इसका दो ठो पैर है और ये आदमी बढ़िया से ऐसे जा रहा है, ठीक है। अब ये जो आदमी है ना, ये अपने कमर में एक ठो बढ़िया सा बैग लटकाया है, ये दे बढ़िया सा बैग ऐसे, ये ठीक है। तो आदमी क्या है, ये बैग लटकाया है, ठीक है भाई। कहाँ जा रहा है ये? तो ये ऐसे दूर से ऐसे इधर पहाड़ है, उधर ही जा रहे आदमी, ठीक है। डायरेक्शन भी बता दिया। अब देखो क्या क्या बताया मैंने, बताया इसके कमर में, अलग कलर यूज कर लेता हूं ताकि आप लोग को दिक्कत ना हो, येलो से लिख देता हूं। इसका जो कमर है ना, इसके कमर में क्या है, बैग है। ये किस ओर जा रहा है, तो और लिख लो, ठीक है। किस ओर जा रहा है बताऊं, तो ये जा रहा है अबूझ माड़ की पहाड़ी की ओर, समझ गए। तो अपने कमर में बैग लटका के किस ओर जा रहा है, अबूझ माड़ की पहाड़ी के ओर। तो कमर से याद रखना कमार, बैग से याद रखना बैगा, ओर से याद रखना बिरहोर। क्या याद रखोगे, बिरहोर। अबूझ माड़ से याद रखना अबूझ माड़िया, पहाड़ी से याद रखना पहाड़ी कोरवा। कमार, बैगा, बिरहोर, अबूझमाड़िया, पहाड़ी कोरवा, पांच ठो हो गया केंद्र द्वारा घोषित। राज्य वाला दो ठो है, पंडो और भुंजिया। इसमें एक चीज मैंने ऑब्जर्व किया है, ये जो भुंजिया है ना, ये पीएससी का बहुत फेवरेट है। असल में भुंजिया जो ट्राइब है, जनजाति है ना, इसमें इनका जो किचन होता है वो सेपरेट रूम होता है, जिसको क्या बोलते हैं, लाल बंगला। बार बार पीएससी पूछता है कि लाल बंगला का संबंध किस जनजाति से, ध्यान रखना कौन सी जनजाति है अपनी, भुंजिया से। किससे, भुंजिया से। क्लियर है? तो पंडो से उठा के थोड़ा सा जनजातियों के बारे में भी मैंने आपको बता दिया। तो यहां पर हमारा पहला डिस्ट्रिक्ट खत्म होता है जो कि क्या है, सूरजपुर। अब मेरे कमेंट करके बताओ फटाक से, प्रॉपरली समझ में आया कि नहीं आया, ठीक है। उसके बाद जब तक मैं क्या करता हूं, तो नेक्स्ट डिस्ट्रिक्ट जो है उसको इंपोर्ट कर लेता हूं फोटो को। अगला जिला अपना है जो अपन पढ़ेंगे बलरामपुर। आ जाओ भाई बलरामपुर आ गया। ये बताओ तो समझ में आया कि नहीं आया प्रॉपर, कमेंट करो फटाक से बताओ। तक पानी पी लेता हूं मैं।
दिक्कत क्या होगा, स्मार्ट बोर्ड गर्म हो जाएगा, ये कल जैसा हो जाएगा, तो अगर दिक्कत ना हो, ध्यान में लग रहा है। एक रिमोट खोज रहा हूँ मैं, इतना व्यवस्था करता हूँ, तामेश्वर सर आएंगे तो बोल दूंगा, ठीक है। असल में जो लोग सोच रहे होंगे ना मैं कैसे पगला टाइप बात कर रहा हूँ अकेले में करके, तो एक दो स्टूडेंट लोग हैं ना, वो लोग बैठे भी हुए हैं वहाँ पर, इसलिए ठीक है। तोशन कुमार साहू गुड मॉर्निंग, राजलक्ष्मी अच्छे समझ में आ गया, वेरी गुड, ठीक है। कुकी यस सर, चलो तो मुझे ऐसा लग रहा है कि सब लोगों को समझ में आ गया। तामेश्वर सर आते हैं तो एसी को मैं कम करवाता हूँ, ठीक है, नहीं तो मेरे को पोडियम छोड़ के जाना पड़ेगा, ठीक है। तो सबसे पहले अब हम लोग क्या करते हैं, तो अपने अगले जिले पर आते हैं। जिले का नाम क्या है, तो नाम है यार बलरामपुर। अब बलरामपुर को कैसा करना है, तो अपने सबसे पहली बात आप जानते हो, यही समझना है बलरामपुर का लोकेशन कहाँ है। तो इसके लिए क्या करना, इसके उत्तर की तरफ से ना एक दो और रहागा बेकार बन गए हैं, ठीक करन दे, तीन ऐसी लाइन ले लेना। अब इसके दक्षिण साउथ की तरफ से भी एक, उसके बाद क्या करो दो, और ये तीन लाइन ले लो। तो नॉर्थ की तरफ से तीन, साउथ की तरफ से तीन। अच्छी बात है, लिख लेते हैं नाम गांव। तो नाम गांव में ध्यान रखना, यहां से स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले बलरामपुर अपने दक्षिण की तरफ बॉर्डर करता है साउथ की तरफ, किसके साथ? सरगुजा के साथ। किसके साथ? सरगुजा। अब क्लॉकवाइज चलेंगे तो ये पश्चिमी कागार वेस्टर्न साइड जो है इसका, ये बॉर्डर किसके साथ कर रहा है पता है? ये कर रहा है सूरजपुर के साथ। ठीक, फिर आगे बढ़ोगे तो ये छोटा सा हिस्सा एमपी को टच करता है, ये यूपी को टच करता है, और फिर यहां से यहां तक ये टच करता है किसको पता है? झारखंड। और फाइनल जो बच गया ये टच होता है किसके साथ? जशपुर के साथ। तो बलरामपुर के लोकेशन को हमने देखा, दक्षिण साउथ की तरफ जशपुर है, सरगुजा है। वेस्ट की तरफ आएंगे तो सूरजपुर को बॉर्डर करता है, नॉर्थ की तरफ चलोगे तो एमपी है, यूपी है, और पूरा पूरा ईस्ट का साइड किसके साथ बॉर्डर करता है? झारखंड के साथ। तो ये लोकेशन को समझ गया, और इसी के साथ हम लोग किस पर आ जाते हैं? अपने पहले पॉइंट पर। पहला पॉइंट क्या है? प्रशासन, एडमिनिस्ट्रेशन। अब एडमिनिस्ट्रेशन की बात करोगे तो सबसे पहले तहसील बनाते, सॉरी विकासखंड बनाते हैं। तहसील में आपको बताया था कि तहसील नहीं करेंगे, ठीक है, अपन सीधा विकासखंड से ही स्टार्ट करेंगे। ठीक, तो विकासखंड, पहला विकासखंड ये इस कॉर्नर पे है, नाम इसका क्या है? वाड्राफ नगर। अगला विकासखंड आपको दिखेगा यहां पर ऊपर में, यह है अपना रामचंद्रपुर, वाड्राफ नगर, रामचंद्रपुर, ठीक है। रामचंद्रपुर अगर दिख रहा है तो इसको मैं सही कर देता हूं, ये च है रामचंद्रपुर, ठीक है। इसके बाद आओ तो आपको क्या मिल जाएगा, ये बीच में जिले का मुख्यालय हेडक्वार्टर्स। हेडक्वार्टर क्या क्या है तो ध्यान रखना, हेडक्वार्टर है यहाँ का बलरामपुर। क्या है हेडक्वार्टर? बलरामपुर। वाड्राफ नगर, रामचंद्रपुर, बलरामपुर। अब तीन हो गए विकासखंड, तीन बाकी हैं, कुल छह हैं। तो कौन कौन से तीन है नीचे? तो एक है राजपुर, फिर आगे अगला विकासखंड मिलेगा शंकरगढ़, और उसके बाद अगला मिलेगा कुसमी सामरी ब्लॉक। तो ये छह ब्लॉक हो गए, वाड्राफ नगर, रामचंद्रपुर, बलरामपुर, राजपुर, शंकरगढ़, कुसमी सामरी। अब अपन क्या करें भाई, नेक्स्ट पे आ जाते हैं। तो जिले का मुख्यालय हेडक्वार्टर्स क्या दिख रहा है यार? बलरामपुर दिख रहा है, कोई दिक्कत की बात नहीं है। थर्ड जो पॉइंट हमको ध्यान देना है वो क्या देना है? नेशनल हाईवे। तो नेशनल हाईवे के लिए अपन उसी मैप पर वापस चलते हैं जहां पर मैंने ये नेशनल हाईवे बनाया था, यहां पर आ जाते हैं। आगे अगर आप देखोगे ना तो ये जो 43 है ये सूरजपुर के आगे पहुंचता कहां है? अंबिकापुर। अंबिकापुर से फिर आगे निकलता है, कहां निकलता है? सरगुजा डिस्ट्रिक्ट में देखेंगे। अब समझना बेसिकली होता क्या है, इस नेशनल हाईवे 43 की एक शाखा, एक ब्रांच निकलती है, जो कि निकलती कहां से है? अंबिकापुर। अंबिकापुर से आती है कहां? राजपुर। राजपुर से बलरामपुर, बलरामपुर से रामानुजगंज, रामचंद्रपुर नहीं रामानुजगंज होते हुए छत्तीसगढ़ से बाहर निकल जाती है। नाम है इसका नेशनल हाईवे 343। किसको किसको जोड़ा? अंबिकापुर को जोड़ा। किससे जोड़ा? तो गढ़वा। गढ़वा कहाँ है? झारखंड में। समझ में आया? छत्तीसगढ़ में इसकी लेंथ कितनी है? 110 किलोमीटर। कितना है? 110, 110 किलोमीटर्स, 343। अब इसी 343 को बलरामपुर वाले मैप पर क्या किया जाए, बनाया जाए। तो 343 सरगुजा जिले से आया था, राजपुर पहुंचा था, बलरामपुर आया था। अब रामानुजगंज तो प्लॉट किए नहीं है, तो सीधा इसको ऐसे निकाल दो बाहर, कोई दिक्कत ही नहीं है अपने को।
चल लिख देते हैं यहां पर एनएच तीन सौ तिरालीस, कहीं पे दो सौ तिरालीस पढ़ लो तो गलत है, तीन सौ तिरालीस है, ठीक है। चलो अच्छे से, आ, आवाज बहुत कम आ रहा है ऐसा बोल रहे हैं पटेल ट्यूटोरियल्स वाले, तो बाकी लोग यार सुन के बताओ तो आवाज कम आ रहा है कि ठीक आ रहा है करके। तब तक मैं आगे बढ़ता हूं। नेशनल हाईवे के बाद अगला जो पॉइंट है वो क्या है? विधानसभा। तो विधानसभा के लिए इमेज लगेगा। फिर से अपन गए और ये क्या किए अपन ड्राइव में जाके इमेज उठा लिए। अब ध्यान देना, हाँ, इस जिले में अगर आप देखोगे ना विधानसभा, तो एक विधानसभा तो आपको प्रतापपुर इसका विस्तार दिख जाएगा, ठीक है, शकुंतला सिंह पोर्ते जी जो मैंने बताया था। दूसरा विधानसभा जो आपको दिखेगा ये दिखेगा रामानुजगंज, और तीसरी विधानसभा है सामरी, ठीक है। तो रामानुजगंज, सामरी। अब रामानुजगंज से विधायक कौन है पता है आप लोगों को? नहीं जानते जान जाओ, श्री राम विचार नेताम, ठीक है। पार्टी क्या है इनकी? भारतीय जनता पार्टी, बीजेपी। कौन सा विभाग है इनके पास? तो आदिम जाति विकास, अनुसूचित जनजाति विकास, इसके अलावा अन्य पिछड़ा वर्ग एवं अल्पसंख्यक विकास, फिर कृषक विकास, ये भी है। बहुत बड़ा हो जाता है इसलिए छोटे में लिख दिया हूं, ठीक है। सामरी यहां से महिला विधायक हैं श्रीमती उधेश्वरी पैकरा जी, क्लियर है। इनकी भी पार्टी क्या है? भारतीय जनता पार्टी। चुकता जीतेगा सरगुजा संभाग ला भारतीय जनता पार्टी वाले मन है, तो फिर टेंशन लेना ही नहीं है, ठीक है।
डन। तो मैंने क्या बताया, विस्तार कहोगे तो प्रतापपुर का है, जहां पर शकुंतला सिंह पोर्ते जी देखे थे, महिला विधायक। रामानुजगंज ध्यान रखना, रामविचार नेताम जी भारतीय जनता पार्टी मंत्री हैं। और उसके बाद सामरी श्रीमती उद्धेश्वरी पैकरा जी, ठीक है, भारतीय जनता पार्टी। अच्छा, राम विचार पैकरा जी के बारे में आपको, सॉरी राम विचार नेताम जी के बारे में और क्या जानना है? राम विचार पैकरा बोल दिया था, क्षमा प्रार्थी हूं। राम विचार नेताम जी के बारे में और क्या बताना है आपको? तो ध्यान रखना इनके बारे में कि ये इस बार क्या थे, स्पीकर प्रोटेम, जिसको हम लोग प्रोटेम स्पीकर बोल देते हैं, हिंदी में क्या बोलते हैं उनको, सामयिक अध्यक्ष, स्पीकर प्रोटेम भी थे, ठीक है। तो सामान्य तौर पर क्या होता है, तो नए विधानसभा की पहली बैठक से जस्ट पहले जो पुराने स्पीकर हैं उनका पद खाली हो जाता है, तो इसलिए क्या करते हैं, एक जन स्पीकर प्रोटेम को बनाते हैं। जनरल टेंडेंसी ऐसी होती है कि सबसे वरिष्ठ सदस्य को बना दिया जाता है, और इनका काम क्या रहता है, तो सभी सदस्यों को क्या करना, सदस्यता के लिए शपथ दिलाना, ये इनका काम रहता है स्पीकर प्रोटेम का। तो इस बार कौन, <coughs> रामविचार नेताम जी। डन। अच्छा, अब इस जिले में कोई नगर निगम है क्या? नहीं है जी नगर निगम। तो यहां पर ये जो डिस्ट्रिक्ट है इसका क्या खत्म हो जाता है, प्रशासन, एडमिनिस्ट्रेशन समाप्त। अब हम लोग क्या करते हैं, हम लोग आ जाते हैं अब इस जिले पे। अगला पॉइंट इतिहास। इतिहास के लिए हम लोग कौन सा कलर यूज किए थे, इसको देख लेने दो मेरे को। इतिहास के लिए ग्रीन यूज किए हैं, डार्क ग्रीन, ठीक है। Let me use dark green in that case. चलिए, सबसे पहले जिले का गठन, तो थोड़ा सा और ऊपर से लिखता हूं यार, इतिहास में यहाँ पे पॉइंट ज्यादा है थोड़ा सा। जिले का गठन, फॉर्मेशन, याद रखना वर्ष है 2012, 2012, ठीक है। अच्छा, अब ध्यान रखना इसका मातृ जिला, पेरेंट डिस्ट्रिक्ट, तो पेरेंट डिस्ट्रिक्ट या मातृ जिला इसका है सरगुजा। क्या है? सरगुजा। अब अच्छे से ध्यान रखना, ऐतिहासिक रूप से अगर कहूं तो यहां पर दो चीजें बहुत महत्वपूर्ण है, इंपॉर्टेंट है। एक ना ये जो शंकरगढ़ है इसके नॉर्थ ईस्ट की तरफ आओगे आपको मिल जाएगा डीपाडी। क्या मिल जाएगा? डीपाडी। और शंकरगढ़ जो है इसके नॉर्थ वेस्ट की तरफ आप आ जाओगे आपको मिल जाएगा क्या, तो आपको मिलेगा, थोड़ा सा ना पतला कर देता हूं, ज्यादा मोटा हो गया है, आपको मिलेगा अर्जुनगढ़। क्या मिल जाएगा? अर्जुनगढ़।
पिंक कलर नहीं दिख रहा है ऐसा करके आया है, तो अब नेक्स्ट टाइम से यूज नहीं करूंगा पिंक कलर को, ठीक है, नहीं करूंगा। अब मैं बोला लड़की लोग को पिंक बहुत अच्छा लगता है तो यूज कर दूं करके, मेरे क्या पता था यार पिंक नहीं दिखेगा करके, गड़बड़। धीरे धीरे सीखेंगे यार हम लोग भी। एक्चुअली क्या है ना कि नया जगह है, नया लाइटिंग कंडीशन है, हमारे आंखों में पिंक एकदम ब्राइट दिख रहा है, तो मेरे क्या लगा चक ही दिख रहा होगा करके, लेकिन पता चला दिख नहीं रहा है। तो धीरे धीरे ऐसे ही आप लोग अपना फीडबैक देते रहेंगे ना, तो बाकी सारी चीजों में हम लोग क्या करेंगे तो इंप्रूव करते रहेंगे धीरे धीरे। और मुझे ऐसा लगता है फिर कुछ ही दिनों में सारा टेक्निकल चीज जो है वो एकदम सॉर्टेड हो जाएगा। तब तक आप सभी लोगों से मैं ऐसी अपेक्षा करता हूं यार कि आप लोग थोड़ा सा कोऑपरेट करेंगे, ठीक है। हम लोग भी और हमारी टीम भी पूरी मेहनत कर रही है आप लोगों के लिए, ठीक। एनीवेज चलो अपन यहाँ पर वापस आ जाते हैं। तो अर्जुनगढ़ है और डीपाडीह है। यहाँ पर ना डीपाडीह के बारे में आपको मैं बताना चाहूंगा, थोड़ा अच्छे से समझना। अरे पुटांग कलर हो गया जी। हाँ, ये जो डीपाडीह है ना, ये बेसिकली कन्हार, गलफुला और सूर्या, इन नदियों के क्या है, के संगम पर है। अब यहां से ना दो प्रश्न हैं। एक सीएमओ में आया था 2019 में, क्वेश्चन पूछा था डीपाडीह कौन सी नदी के तट पर है, Dipadih lies on the banks of which river, तो आंसर लिया था कन्हार। क्या आंसर लिया है? कन्हार। दूसरा ध्यान रखना कि एक बार व्यापम में क्वेश्चन पूछा डीपाडीह किन नदियों के संगम पर है, कॉन्फ्लुएंस, तब आंसर लिया कन्हार, गलफुला, सूर्या। समझ में आया कि नहीं आया? तो आपको ध्यान रखना है, अगर संगम पूछ रहा है तो कन्हार, गलफुला, सूर्या, और सिर्फ नदी पूछ रहा है तो क्या लोगे? कन्हार लोगे। डन, तो यहां तक हो गया। अच्छा, अब ये जो डीपाडीह है ना, इसके बारे में ध्यान रखना, इस लोकेशन से लगभग एट्थ से फोर्टीन्थ सेंचुरी ये जो समय है, इस समय के शैव धर्म और शाक्त, शाक्त धर्म समझिए यह वह धर्म है जिसमें माता शक्ति की पूजा होती है। समझ में आया? तो शैव धर्म तो समझ गए आप लोग, भगवान शिव को मानने वाले। शाक्त कौन सा धर्म है जिसमें माता शक्ति की पूजा करते हैं? तो शैव धर्म और शाक्त धर्म, ये जो धर्म है ना, इनसे संबंधित बहुत सारी चीजें जो हैं डीपाडीह से हमको एक्सकेवेशन से मिली है। बहुत इंपॉर्टेंट पुरातात्विक स्थल है, आर्कियोलॉजिकल साइट है, लिख देता हूं आर्कियोलॉजिकल साइट है। क्या?
दीपाडी, ठीक है। शाक्त धर्म में संबंधित जो है ना, यहां से एक बहुत फेमस मूर्ति मिली है, किसकी है पता है? महिषासुर मर्दिनी। ये दादा अंत्य सिलेक्ट हो गया, हाँ हाँ हाँ, महिषासुर मर्दिनी की मूर्ति मिली है। अच्छा, कुछ और चीजें यहाँ जगह खत्म हो गया है ना, तो मैं क्या करता हूँ थोड़ा सा स्लाइड और लेकर ना लिख देता हूँ। ये जो डीपाडी है ना, डीपाडी के बारे में लिख रहा हूं, यहां पर है, यहां पर तीन ना परिसर है कह लो, एक सामत सरना, क्या है परिसर का नाम? सामत सरना परिसर। दूसरा उरांव टोला और तीसरा बोरजो टीला। ये बहुत फेमस है डीपाडी में। क्या क्या? सामत सरना, उरांव टोला और बोरजो टीला। सामत सरना की तो कहानी है, ऐसा कहते हैं यहाँ पर एक सामत राजा हुआ करता था, उसने बाबा टांगीनाथ के साथ यहाँ पर युद्ध किया था और अंत में सामत राजा हार गया था, इसीलिए उसी सामत राजा के नाम पर ये जो लोकेशन है ना, सामत सरना के नाम से है। सामत सरना ये जो लोकेशन है, इसमें आप देखेंगे तो एक ना पंचायतन शैली स्टाइल में बना हुआ क्या है, शिव मंदिर है, शिव टेम्पल है। Shiv temple built in Panchayatan style of architecture. Panchayatan शैली में बना हुआ क्या है, शिव मंदिर है। कहां पर? सामत सरना परिसर में। अब ये पंचायतन शैली क्या होती है तो ध्यान रखना, एक बड़ा सा प्लिंथ, प्लिंथ अगर आप लोग देखे होंगे जब घर में कॉलम गड्ढा खुदाई होता है उसके बाद भरते हैं तो लगभग दो ढाई फुट ऊंचा एक चबूतरा जैसे पूरे घर के चारों तरफ बना के छोड़े रहते हैं, उठा हुआ भाग, उसी प्लिंथ बोलते हैं। तो इस प्लिंथ पे जब एक मुख्य मंदिर मेन टेम्पल सेंटर में बने और उसके चार कोनों में चार टेम्पल्स बने तो बोलते हैं पंचायतन शैली। क्या बोलते हैं? पंचायतन शैली। तो पंचायतन स्टाइल ऑफ आर्किटेक्चर में बना हुआ ये शिव टेम्पल है, कहां पर है? सामत सरना परिसर में। उरांव टोला में आप जाओगे तो वंस अगेन उरांव टोला में आपको क्या मिलेगा? शिव टेम्पल, शिव मंदिर है यहां पर भी, ठीक है। नेक्स्ट बोरजो टीला, दो तीन साल पहले काफी चर्चा में रहा था, करंट अफेयर्स में खूब चला था, क्योंकि यहां से क्या हुआ था पता है, प्राचीन सूर्य मंदिर, सन टेम्पल, इसके क्या मिले थे? अवशेष, रिमेन्स। प्राचीन सूर्य मंदिर के अवशेष मिले थे। एंशिएंट सन टेम्पल के क्या मिले थे? रिमेन्स मिले थे। कहां से? बोरजोटीला से। तो इसलिए ये डीपाडी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अब इसके बाद अर्जुनगढ़ को भी यहीं पे लिख दे रहा हूं। अर्जुनगढ़ यहां पर ये असल में एक प्राचीन गढ़, गढ़ बोले तो फोर्ट, इसके रिमेन्स हैं, अवशेष हैं। तो remains of an ancient fort, प्राचीन गढ़ के अवशेष। और इसी के अंदर एक गुफा भी है, नाम है हिरिया लता गुफा। कौन सी गुफा? भीरिया लता गुफा। कहां पर? अर्जुनगढ़ में। तो यहां पर इतिहास, हिस्ट्री वाला जो सेक्शन है वो सेक्शन क्या हो जाता है? फिनिश हो जाता है। कहां का भैया? तो अपने इस बलरामपुर डिस्ट्रिक्ट का। अब हम लोग किस पर आ जाते हैं? ज्योग्राफी पर। तो ज्योग्राफी पर ध्यान क्या देना है भैया? तो डार्क ब्लू कलर से लिखे थे। सबसे पहला हमको क्या देखना है यहाँ पर ज्योग्राफी में? तो हमें देखना है अपना चट्टान या रॉक। तो पहला चट्टान गोंडवाना, ठीक है। गोंडवाना पूरा कहानी बता चुका हूं। गोंडवाना से क्या मिलता है यार? मिलता है कोयला, कोल। अब कोयला कहां से मिलेगा? तो कोयला का भंडारण क्या है बलरामपुर जिले में? तो भंडारण लिख दे रहा हूं, ताता पानी राम कोला, कोका कोला झन कर देना, ताता पानी राम कोला। और दूसरा है उलिया गमारडी। अच्छा, एक बात तो मैं बताना ही भूल गया था, ये जो लाइव क्लास चल रही है ना, ऑप्शन आपके पास ये भी है कि आप आकर यहाँ बैठकर अटेंड कर सकते हो। कुछ छात्र आए हैं, बाकी सबके लिए ओपन है और फ्री ऑफ कॉस्ट है, जिसको इच्छा हो आ जाओ, ठीक है। तो उन्हीं में से एक छात्र को बहुत ज्यादा समस्या हो रही ठंड की, मैं एसी बंद करवा के आता हूँ, रुको दो मिनट।
चलो ठीक, बैटरी भी देख ही लेता हूँ, यहाँ रुका हूँ तो कम वम तो नहीं हुआ, बैटरी फुल है, टेंशन के बात ही नहीं है। चलिए अब हम्म यस, तो चट्टान रॉक गोंडवाना क्या मिला? कोयला। कहां से? तातापानी, रामकोला और उलिया गमार्डी। अब दूसरा चट्टान, दूसरा रॉक यहां पर क्या है पता है? वो है दक्कन ट्रैप, डेक्कन ट्रैप। इस चट्टान के बारे में जानना कि बेसिकली साढ़े तेरह से सात करोड़ ईयर्स अगो, वर्ष पूर्व, इस दक्कन ट्रैप चट्टान का निर्माण हुआ था, लगभग साढ़े तेरह से सात करोड़ वर्ष पूर्व। प्रॉपर्टी कैसी है पता है? तो ये ना आग्नेय नेचर का है, मतलब इग्नियस है जी, मतलब गर्म लावा के शीतल होने से इस चट्टान का निर्माण हुआ है। और खास बात है कि इसमें से जो खनिज मिलता है, मिनरल मिलता है, वो बॉक्साइट है। क्या है वो? बॉक्साइट है। अब बॉक्साइट मिलेगा कहां से? तो भंडारण लिख देता हूं यहां पर, कुडाग, टाटी, झरिया और सामरी। कुडाग, टाटी, झरिया, सामरी, ये भंडारण है बॉक्साइट के इस बलरामपुर डिस्ट्रिक्ट में। चलिए, तो यहां तक हमने देख लिया। अब नेक्स्ट पॉइंट आपको याद होगा क्या था, तो नेक्स्ट हम पर्वत देखते थे, लेकिन इस पर्टिकुलर जिले में ना एक पाट भी है। तो पाट मैं आप लोगों को पहले बना के दिखाता हूं और फिर बताता हूं कि ये होता क्या है। ठीक है, थोड़ा सा लाइट ब्लू टाइप का कलर यूज कर रहा हूं। तो ये जो हमारा कुसमी सामरी ब्लॉक है ना, ये पूरा का पूरा हमारा जो ब्लॉक है, ये पूरा हिस्सा, ये असल में कोई दूसरा कलर यूज, कोई बात नहीं, इसी कलर से लिख देता हूं, सामरी पाट कहलाता है। मैंने आपको क्या बताया, कुसमी सामरी ब्लॉक विकासखंड का पूरा हिस्सा क्या कहलाता है, सामरी पाट। अब जो लोग पाट पहली बार सुन रहे हैं कि भैया पाट क्या है, तो मैं उनको बता देता हूं कि असल में ना ये जो पाट है ये कुछ नहीं है, एक प्रकार का पठार है, मतलब प्लेट्यू है। इंग्लिश में पाट को क्या बोलते हैं, पार्टी बोलते हैं, पीएटी पाट। तो एक प्रकार का क्या है ये, प्लेट्यू है। तो अलग कैसे है, तो जो प्लेट्यू देखे होगे, पठार देखे होगे, वो ऐसा होता है सीधा, ठीक है। तो क्या होगा, एक उठा हुआ भाग, elevated landform with a flat top, तो elevated landform with a flat top, ये डेफिनेशन है बेसिक किसका, एक प्लेट्यू का। तो पाट क्या है? तो एलिवेटेड लैंडफॉर्म तो है, लेकिन इसका जो स्लोप है वो कैसा है, स्टेप्ड। तो ये एलिवेटेड लैंडफॉर्म है, ठीक बात है, उठा हुआ भूभाग है, उच्च भूभाग है, जिसमें स्लोप कैसा है, तो स्लोप इसका स्टेप्ड है। स्लोप बोले तो इसकी ढाल कैसी है, सीढ़ी नुमा, और शीर्ष कैसा है, सपाट, फ्लैट टॉप। ऐसा कि इसकी ऊंचाई लगभग लगभग 1000 मीटर अबव सी लेवल हो, तब कहलाता है ये पाट। तो हमने सबसे पहले क्या देखा कि पाट असल में पठार है। फिर हमने क्या देखा कि पठार कैसे होते हैं, तो ऊंचे भूभाग है, एलिवेटेड लैंडफॉर्म है, लैंडफॉर्म है जिसका शीर्ष कैसा है, सपाट है, फ्लैट टॉप है। ये तो प्लेट्यू देख लिया, ऐसा प्लेट्यू होता है पठार। अब एग्जैक्ट पार्ट को हमने समझा कि पाट एक ऐसा पठार है जो कि ऊंचा तो है लेकिन इसकी ढाल कैसी है, सीढ़ी नुमा है। इसका क्या है, स्लोप स्टेप्ड, टॉप इसका फ्लैट है, और उसके बाद ऊंचाई लगभग 1000 मीटर। समझ में आया? तो पाट का डेफिनेशन क्या है, तो ध्यान रखना, छोटा नागपुर का जो पठार है हमारा, उसके दक्षिण पश्चिम साउथ वेस्ट की तरफ ऐसे ऊंचे पठार, ऐसे ऊंचे पठार, हाई एलिवेशन के प्लेट्यूज, जिनमें ढाल सीढ़ी नुमा है, स्टेप्ड स्लोप है, फ्लैट टॉप है, शीर्ष सपाट है, ऊंचाई लगभग 1000 मीटर है, इन्हीं को क्या कहा गया है स्थानीय भाषा में, पाट कहा गया है। समझ में आया? अब इस पार्ट की और डिटेल टेक्निकलिटीज को जब इंटीग्रेटेड वाला सेक्शन अपन पढ़ेंगे ना, तब मैं आप लोग को बताऊंगा। फिर प्री में इतना जान लेना जरूरी है कि पार्ट क्या होता है। क्लियर है? तो मैंने आपको बताया कुसमी सामरी जो हमारा ब्लॉक है ना, उस कुसमी सामरी ब्लॉक में ही हमारा सामरी पार्ट है। तो ऐसा हम मान लेते हैं कि ये इतना बड़ा हम लोग का क्या है जी, सामरी पार्ट है, ऐसा हमने मान लिया। तो ध्यान रखना, सामरी पार्ट को अगर मैं दो भागों में बांटू तो इसका जो पूर्वी भाग है, ईस्टर्न सेक्शन है, ये कहलाता है जमीर पाट क्या कहलाता है? जमीर पाट। इसका पश्चिमी भाग है, वेस्टर्न सेक्शन है, क्या कहलाता है? लहसुन पाट। तो पूर्वी भाग जम-, जमीर पाट है, पश्चिमी भाग वेस्टर्न सेक्शन क्या है इसका? लहसुन पाट। जमीर पाट को ध्यान रखना, कहते हैं प्लेन्स ऑफ बॉक्साइट। क्या कहते हैं जमीर पाट को? Plains of bauxite. लहसुन पाट ध्यान रखना, लहसुन पाट में एक इंपॉर्टेंट पर्वत है, पर्वत का नाम है क्या? नाम है गौर, गौर लिख दिया हूं, गौरलाटा। गौरलाटा कैसे याद रखोगे? <laughs> तो गौरलाटा के हाइट को याद रखने के लिए 12 का टेबल याद होना चाहिए। तो 12 वन जा 12, टू जा क्या होता है 24, एक बढ़ा देना 25, 12 25 मीटर। सर्वे ऑफ इंडिया के द्वारा एक मैप जारी किया गया है जिसमें ऐसा बताया गया है कि छत्तीसगढ़ में गौरलाटा से भी ऊंचा नंदीराज है। समझ में आया? अब ऐसा बताया गया है, सरकार के द्वारा इस पर कोई टिप्पणी कुछ नहीं किया गया है, तो मैं अभी भी गौरलाटा को ही सबसे ऊंचा मानता हूं छत्तीसगढ़ में। तो ध्यान आपको क्या रखना है, तो गौरलाटा छत्तीसगढ़ की सबसे ऊंची चोटी है। It is the highest peak of Chhattisgarh, Gaurlata, with a height of 1225 meters या with an elevation of 1225 meters, ऐसा कह सकते हैं अपन, ठीक है। अच्छा, एक और चीज ध्यान रखना, कभी कभार ऐसा क्वेश्चन आता है, मैंने 2017 के फॉरेस्ट सर्विस में देखा था कि क्या करता है वो मैच the column देता है जिसमें एक तरफ वो ऊंची भाग का नाम लिखता है और दूसरे तरफ उसके लोकेशन को लिखता है और बोलता है मैच करो। तो ऊंचा भाग अगर लिख दे क्या, गौरलाटा, तो इसका मैच आप किससे कर सकते हो, तो आप सामरी पार्ट से कर सकते हो या लहसुन पार्ट से भी कर सकते हो। समझ में आया कि नहीं आया? तो ध्यान रखना मैच दी कॉलम वाले क्वेश्चन में गलत नहीं करके आना, ठीक है। I hope आप लोगों को अच्छे समझ में आ रहा है। तो हम लोग क्या किए, पार्ट वार्ट समझ गए, ठीक है भाई। अब ये जो हमारा पार्ट है, इसी पार्ट में एक पर्वत है, इस पर्वत को भी अपन क्या कर लेते हैं, यहाँ पर लोकेट कर लेते हैं। पर्वत का नाम मैंने आपको क्या बताया है, तो मैंने बताया है गौरलाटा जी लिख देता हूं, ठीक है। अब क्या किया जाए, तो पार्ट देख लिए, पर्वत देख लिए, नेक्स्ट क्या है यार, नदी, रिवर। अब इस पर्टिकुलर जिले की बात करूं ना तो कोई बहुत महत्वपूर्ण नदी का उद्गम, ओरिजिन यहां से नहीं है, बट then यहां से प्रवाह या फ्लो जरूर है। तो जशपुर जो डिस्ट्रिक्ट है ना, यहां से हम देखेंगे एक नदी जिसका उद्गम होता है, नाम है कन्हार। अब ये जो कन्हार रिवर है, ट्रैवल करती है दक्षिण से उत्तर की तरफ, साउथ से नॉर्थ की तरफ, और डीपाडी जो है वो उसके तट पर आता है। और इस प्रकार से नदी आगे क्या करती है, तो बॉर्डर बनाती है किसका किसका, छत्तीसगढ़ का झारखंड से। बट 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 छत्तीसगढ़ का किससे बॉर्डर बना दी, झारखंड से। समझ में आया, क्लियर है? तो कन्हार छत्तीसगढ़ झारखंड बॉर्डर देख ही सकते हो यार, इधर झारखंड इधर छत्तीसगढ़, छत्तीसगढ़ झारखंड का बॉर्डर हो गया। नेक्स्ट मैंने आपको क्या बताया, मैंने आपको बताया था जशपुर से निकली है, डीपाडीज के बैंक्स पर है। नेक्स्ट अगर एक बात को आप ध्यान दें तो ये जो कन्हार रिवर है जो कि फ्लो कर रही है दक्षिण से उत्तर की तरफ, यहां पर नाम भी लिख देता हूं, ऊपर तो लिख ही दिया हूं। इसकी एक छोटी सी सहायक है, ट्रिब्यूटरी है। इसको मैं कैसे बनाऊंगा, तो मैं ऐसा ये डैश लेकर, और इस नदी का नाम क्या है, च ना न। चनान लिखने में थोड़ा सा मुझे तकलीफ हो रही है तो पेन को पतला कर लेता हूं। चनान, ठीक है। तो कन्हार सहायक उसकी चनान। अब नेक्स्ट ध्यान रखना, जलप्रपातों की बात करूं, वाटरफॉल्स की, तो डीपाडी के उत्तर की तरफ नॉर्थ पे जाओगे ना, आपको ये जो नदी है कन्हार, इसके ऊपर एक वाटरफॉल मिल जाएगा। नाम इसका है कोठली। क्या है, कोठली, ठीक है। चनान ये जो नदी है ना, इसके ऊपर एक जलप्रपात मिलेगा, थोड़ा सा ऊपर लिख दे रहा हूं, नाम इसका नाम है पवई। वंस अगेन थोड़ा सा कम जगह होने के कारण मुझे दिक्कत हो रहा है, पवई। तो कोठली पवई। अच्छा, अब देखना, गौरलाटा के एक बनाना नॉर्थ ईस्ट, एक बनाना साउथ ईस्ट। नॉर्थ ईस्ट में जाओगे तो एक जलप्रपात वाटरफॉल मिलेगा, नाम है इसका भेड़िया पत्थर, ठीक है। एक तो नाला है भेड़िया पत्थर नाला, उसी के ऊपर ये वाटरफॉल है। नीचे आ जाएंगे ना, आपको अगला वाटरफॉल मिल जाएगा, नाम इसका है बेन गंगा। अब ये जो बेन गंगा वाटरफॉल है ये बेसिकली बेन गंगा के ऊपर है, ठीक।
हाँ, तो मैंने बताया पवई चनान के ऊपर है, कोठली कन्हार के ऊपर है। इन दोनों को नदियां कहना थोड़ा सा मुश्किल है, नाला टाइप ज्यादा है। तो भेड़िया पत्थर नाला और बेनगंगा नाला कह लो, छोटी नदी है बहुत, इसलिए नाला कैटेगरी में है। समझ गए? अच्छा, अब नेक्स्ट देखना, अगला मैं आपको बताता हूं एक और वाटरफॉल, ये बिल्कुल नेशनल हाईवे से लगा हुआ है। इस जलप्रपात का नाम है आवरा झेरिया। क्या नाम है? आवरा झेरिया। आवरा झेरिया कैसा जलप्रपात है? तो ये एक स्थानीय सरिता, समझ में आया, एक लोकल स्ट्रीम के ऊपर बना हुआ जलप्रपात है, वाटरफॉल है। मतलब बारिश के समय इसमें पानी रहता है, बारिश के बाद ये जलप्रपात क्या हो जाता है, सूख जाता है। समझे कि नहीं समझे? तो वाटरफॉल क्या क्या याद रखोगे जी? कोठली, पवई, बेनगंगा, भेड़िया पत्थर, आवरा झेरिया, इतना सारा वाटरफॉल जलप्रपात हमको यहां पर याद रखना है। अच्छा, नेक्स्ट अगर अपन ध्यान दें अगले पॉइंट पर, तो क्या इस जिले में नदियों के ऊपर कोई बहुत महत्वपूर्ण टाइप का कोई प्रोजेक्ट है, परियोजना है? तो नहीं है। ठीक है, फिर हम लोग किस पर आते थे? तो आपको ध्यान होगा हम लोग आते थे औद्योगिक क्षेत्र, इंडस्ट्रियल एरिया। तो इस जिले में कोई इंपॉर्टेंट इंडस्ट्रियल एरिया नहीं है। कोई इंपॉर्टेंट इंडस्ट्री या उद्योग, तो एज सच कोई बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण उद्योग भी इस जिले में आपको देखने को नहीं मिलेगा। और फाइनली हम लोग आते हैं लास्ट पॉइंट पर, क्या? तो national park wild life sanctuary. तो ये जो जिला है हमारा, इस जिले में एक वाइल्ड लाइफ सैंक्चुरी है, नाम है सेमर सोत वाइल्ड लाइफ सेंचुरी। हिंदी में बोलते हैं वन्य जीव अभ्यारण्य। क्या बोलते हैं? वन्य जीव अभ्यारण्य सेमर सोत। सेमर सोत वन्य जीव अभ्यारण्य 1978 में बना है। क्षेत्रफल इसका 430 स्क्वायर किलोमीटर्स, 430 स्क्वायर किलोमीटर्स। समझ में आ गया कि नहीं आ गया? तो अभी हम लोग सूरजपुर में देखे 608 तमोर पिंगला, नेक्स्ट हम लोग बलरामपुर में देख रहे हैं 430 सेमर सोत। आई होप यहां तक आप लोग बहुत प्रॉपरली समझ गए होंगे। तो यहां पर ज्योग्राफी वाला सेक्शन अपना क्या हो जाता है, खत्म हो जाता है। अब लास्ट में हम लोग क्या करते हैं, तो इस जिले में हम लोग जनजाति एवं पर्यटन, ट्राइब्स एंड टूरिज्म देखते हैं। तो ट्राइब्स एंड टूरिज्म के लिए रिक्वेस्ट आया था पिंक कलर का इस्तेमाल ना किया जाए, तो हम लोग क्या करें यार, कौन सा कलर का इस्तेमाल करें? एक तो लड़के लोग के साथ समस्या ये है ना कि हम लोग को ज्यादा कलर उलर नहीं।
चलो अब हो गया क्या सही, एक बार मेरे को कमेंट करके बताओ तो फटाक से। हो गया हो सही मेरे को बता दो कमेंट करके, तो अपन चालू करें आगे। आ, बता दो जल्दी। आगे इसका ये अभी भी नहीं आए। यस सर, ठीक है चलो शुरू करते हैं। सॉरी यार ये टेक्निकल एरर, भगवान जाने क्या बोलोगे। चलिए शुरू करते हैं अपन। तो मैं ये पूछ रहा था जी आप लोगों से कि जनजाति एवं पर्यटन के लिए ये एक ठो उटपुटांग कलर में लिखा हूं, वो दिख रहा है कि नहीं, मेरे एक बताओ। ये उटपुटांग कलर दिख रहा है? दिख रहा है तो इसी से लिख देता हूं। जनजातियों की बात अगर करें तो इस जिले में हमें पंडो मिल जाएंगे, इसके अलावा पहाड़ी कोरवा मिल जाएंगे, फिर मिलेंगे क्या, कोरकू। कोरकू लोगों तो कल देखे थे, याद होगा आप लोगों को, जमीन खोदने काम करते हैं। तो मैं बोला गड्ढा खोदने काम करते थे, एक जन मेरे को बोलता वह गड्ढा नहीं खोदे जमीन खोदते। तो मैं क्यों गड्ढल कहाँ खनते, जमीन में खनते आसमान में खन देते। तो ऐसा उटपुटांग नहीं सोचना है ना, थोड़ा अक्कल भी लगाना है हम लोग को पढ़ने के लिए। तो पंडो, पहाड़ी, कोरवा, कोरकू। इसके अलावा दो जनजाति ध्यान रखना, एक है खैरवार। अब शायद यहां लिखूंगा ना तो आपको दिखेगा नहीं क्योंकि हमारे लोगों में छुप जाएगा, बट हाँ पीडीएफ में रहेगा, खैरवार और उरांव। तो ये दोनों के बारे में ना क्वेश्चन आया था, कब आया था बता रहा हूं तुम लोग को, प्री 2016 में पूछा था ऐसी कौन सी जनजाति है जो कि खैर के पेड़ से कत्था निकालने का काम करती है, कैट, कैटेचू एक्सट्रैक्ट करती है खैर ट्री से। तो आंसर क्या लेना, खैरवार। क्या आंसर लोगे, खैरवार। दूसरा उरांव, तो उरांव छत्तीसगढ़ की सबसे साक्षर जनजाति है। समझ में आया, ये क्वेश्चन भी पूछा हुआ है। डन। तो ये हो गया क्या, ट्राइब, पंडो, पहाड़ी, कोरवा, कोरकू, खैरवार, उरांव। और ट्राइब के बाद लास्ट में टूरिज्म। तो टूरिज्म में यहां पर एक ही जगह बची है और बताने के लिए, बलरामपुर के नॉर्थ ईस्ट की तरफ आप जाओगे ना, आपको क्या मिल जाएगा, ताता पानी। अब ताता पानी असल में प्राकृतिक गर्म जल का स्रोत है, नेचुरल हॉट स्प्रिंग है। क्या? ताता पानी। समझ में आया? यहां बहुत सारे कुंड हैं प्राकृतिक, जिनमें खूब गर्म जल है। टेम्परेचर अप्रोक्सीमेटली 99 डिग्री सेल्सियस के आसपास रहता है। और ये जो पानी है ना, इसमें सल्फर बहुत है, तो जिन लोगों को चर्म रोग होता है ना, स्किन डिजीज, उन लोग इसमें नहाते खूब फायदा होता है। चर्म रोग, स्किन डिजीज मतलब दांत खाज खुजली नहीं, दांत खाज खुजली जो है वो स्किन इंफेक्शन होता है। समझ में आया? स्किन डिजीज नहीं है। स्किन डिजीज के साथ सबसे बड़ा दिक्कत ये होता है, एक भयंकर सारा स्किन डिजीज सब कैसा होता है, लाइलाज होता है। समझ में आया? उसका कोई इलाज नहीं होता, खाली स्टेरॉइड्स देते हैं, जब तक खाते रहोगे तब तक कंट्रोल में रहता है, नहीं फिर जैसे तैसा हो जाता है। तो ऐसे लोग उस गर्म जल से नहाते हैं तो उनको फायदा होता है। अब ये मत सोचना कि सर निन्यानवे डिग्री वाला बॉइलिंग वाटर है तो कैसे नहा देंगे, तो अरे भैया उसमें कूद नहीं जाना है, लेसाक मर जाओगे। समझ में आया? तो क्या करना है, उसके पानी समो लेना है। समोना जानते हो छत्तीसगढ़ी में यार, गर्म पानी ठंडा पानी मिलाए और स्वाद अनुसार बनाए और उसके बाद खाए नहीं, नहाए। समझे कि नहीं समझे? तो ये स्टोरी है इसका। तो ताता पानी, ताता पानी जो है ना, यहाँ पर जियोथर्मल पावर प्लांट प्रपोज्ड है। यहां पर लिख देता हूं, ताता पानी में क्या है, जियोथर्मल पीपी पावर प्लांट क्या है, प्रस्तावित है, प्रपोज्ड है। डन। यहां पर अपना बलरामपुर डिस्ट्रिक्ट भी खत्म हो जाता है। ठीक है कि नहीं, समझे कि नहीं, फटाक से बताओ, तब तक मैं अगला मेपला ले लेता हूं। हे भगवान, क्या पढ़ेंगे? सरगुजा। चलो सरगुजा पढ़ लेते हैं, तुम लोग बोलो, कोई टेंशन का बात नहीं। ये आगे अपना आ जाओ, ये जादू सरगुजा आ गया है, ये अपना सरगुजा, ठीक बात। So beautiful, just looking like a wow, ऐसी वाला आ रहा था क्या? तो वही है ये, ठीक है। इन एनी केस बताओ, चलो कमेंट करके बताओ, समझ में आया कि नहीं आया? गजब लोग हो यार तुम लोग, साठ ठो लाइक किए हो अभी, इतने देर में छह सौ हो जाना चाहिए था। चलो अब देखो, सरगुजा जो है ना, इसके अड़ोसियों पड़ोसियों को समझो। क्या करना, सबसे पहले इसके दक्षिण साउथ की तरफ से एक, दो, और तीन लाइन ले लेना। दक्षिण की तरफ से, साउथ की तरफ से कितनी लाइन ले लेना? तीन। नॉर्थ की तरफ से आप लोग कितनी लेना? एक और ये दो। तो ये तीन लाइन हो गई और ये दो हो गई। अब नाम लिख देते हैं, तो सबसे पहले साउथ से चालू करते हैं। ये जो हिस्सा है ना, पतला करेल पर ही, तो ये कोरबा से बॉर्डर करता है। किससे बॉर्डर करता है? कोरबा से। अब क्या करो, क्लॉकवाइज घूमो, यहां से लेके यहां तक बॉर्डर किसके साथ करता है पता है? सूरजपुर के साथ। किसके साथ बॉर्डर हुआ? सूरजपुर। थोड़ा पास लिख देता हूं सूरजपुर को, ज्यादा दूर लिखने में फिर दिक्कत होता है बाकी चीज को लिखने में। सूरजपुर, यहां से यहां तक ये जो हिस्सा है बॉर्डर है बलरामपुर के साथ। यहां से यहां तक पूरा बॉर्डर है किसके साथ? जशपुर के साथ। फाइनली लास्ट का नीचे जो बच गया रायगढ़ के साथ बॉर्डर करता है। समझ में आया? तो ये अपना सरगुजा बॉर्डर किसके साथ किया? साउथ में कोरबा, फिर क्लॉकवाइज घूमोगे सूरजपुर, बलरामपुर, जशपुर और रायगढ़ के साथ। तो ये हो गया मैप खत्म। ठीक है, अब इसके बाद पहले पॉइंट पर आते हैं प्रशासन, एडमिनिस्ट्रेशन। प्रशासन पे सबसे पहले क्या देखते हैं? ब्लॉक विकासखंड। तो इस जिले में हमको सात विकासखंड दिखेंगे। कितने दिखेंगे? सेवन। क्या क्या है? तो सबसे पहले शुरू करते हैं ऊपर से। पहला विकासखंड है लुंड्रा। ये देखो नीचे से लिखा रहा है, हम्म। लुंड्रा के बाद नेक्स्ट आओ, अगला ब्लॉक मिलेगा क्या है? बतौली। लास्ट में जो मिलेगा वो मिलेगा सीतापुर। लुंड्रा, बतौली, सीतापुर। अब इसके बाद अगला ब्लॉक मिलेगा आपको कहाँ? ये नाम इसका है मैनपाट। क्या है? मैनपाट। लुंड्रा, बतौली, सीतापुर, मैनपाट। अब इसके बाद इसके नॉर्थ उत्तर की तरफ जाओगे तो विकासखंड भी है और जिले का मुख्यालय भी है। नाम है क्या इसका? अंबिकापुर। क्या नाम है जी? अंबिकापुर। ठीक है, इसके बाद दो विकासखंड इसके पश्चिमी कगार पर है। एक का नाम लखनपुर, दूसरे का उदयपुर। तो क्या क्या देखें ब्लॉक? लुंड्रा, बतौली, सीतापुर, मैनपाट, अंबिकापुर, लखनपुर, उदयपुर, जिसमें से मैंने आपको बताया अंबिकापुर क्या है, डिस्ट्रिक्ट का हेडक्वार्टर्स भी है, जिले का मुख्यालय भी है। तो सात ब्लॉक हो गए, हेडक्वार्टर्स क्या हो गया, अंबिकापुर। अब ध्यान रखना, डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर्स के साथ डिविजनल हेडक्वार्टर्स भी क्या है आपका, अंबिकापुर। अगली बात ध्यान रखना, अंबिकापुर क्या है पता है, नगर निगम भी है, ठीक है। अंबिकापुर क्या है, नगर निगम। तो इस संभाग में दो नगर निगम, एक चिरमिरी और दूसरा अंबिकापुर। चिरमिरी कल बता दिया था। तो ये जो नगर निगम है, इंग्लिश में क्या बोलेंगे, म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन। यहां पर मेयर कौन है, तो है श्री अजय कुमार तिर्के जी। समझ में आया? पार्टी क्या है इनकी, इंडियन नेशनल कांग्रेस, आईएनसी, ठीक है। तो अजय कुमार तिर्के जी क्या है, मेयर हैं, कहाँ के, अंबिकापुर नगर निगम के। तो I hope आप लोग समझ गए कि हमने सात ब्लॉक देखे हैं, डिस्ट्रिक्ट का हेडक्वार्टर देखा, डिविजनल हेडक्वार्टर देखा, नगर निगम भी देख लिया। अगला नेशनल हाईवे की बात करो तो आपको ध्यान होगा, मैंने अभी थोड़ी देर पहले आप लोगों को क्या बताया था कि नेशनल हाईवे 43 सूरजपुर से आगे अंबिकापुर आया था। ये अंबिकापुर से आगे आता है बतौली, बतौली से आगे आता है सीतापुर, सीतापुर से आगे निकल जाएगा कौन सा डिस्ट्रिक्ट में, जशपुर। क्या नाम है इसका, नाम है एनएच 43। अच्छा, अब भी जस्ट पिछले ही जिले में मैंने 343 बताया था, तो अंबिकापुर से निकल के बलरामपुर जिले में गया है, नाम है इसका एनएच थ्री फोर तीन सौ तिरालीस फोर्टी थ्री। एक नेशनल हाईवे मैंने कल बताया था, आज इसको सिर्फ ध्यान में रखना कि नेशनल हाईवे हम कल पढ़ेंगे। ये जो नेशनल हाईवे है, नेशनल हाईवे 130, जो कि एक्चुअली सिमगा से निकला था और ये थोड़ा सा ना सूरजपुर काट के एंटर करता है, कहाँ, अपने सरगुजा जिले में आया उदयपुर, उदयपुर से लखनपुर आके अंबिकापुर। ये जो नेशनल हाईवे आपको बता रहा हूं, नाम है एनएच 130, 130। प्लीज अभी इस पे स्ट्रेस मत लेना, इसको पिछले वीडियो में बताया हूं, अभी नहीं बता रहा हूं क्योंकि कल के वीडियो में ये पूरा पूरा दिखेगा लंबा चौड़ा, तो अभी स्ट्रेस मत लेना। इतना याद रखना कि 130 उदयपुर, लखनपुर, अंबिकापुर पे आके खत्म, ठीक है। और फिर भी एकदम तुम्हारे आत्मा में ज्ञान का प्यास भरा हुआ है, तो कल के वीडियो को देखो जी तब तो ठीक है। तो ये नेशनल हाईवेज यहां पर खत्म हो गए। अच्छा, लास्ट में प्रशासन एडमिनिस्ट्रेशन में क्या बच जाता है पता है? बच जाता है इस जिले में विधानसभा। तो विधानसभा को क्या किया जाए, इंपोर्ट कर लिया जाए। तो विधानसभा को नहीं इंपोर्ट कर पाएंगे, मैप को कर लेंगे। तो ये हो गया मैप, ये हो गया थोड़ा सा बड़ा। चलिए अब यहाँ पर तीन विधानसभा दिखेंगे। सबसे पहली विधानसभा है सीतापुर, फिर अगली विधानसभा है लुंड्रा, तीसरी विधानसभा है अंबिकापुर। समझ में आया क्या क्या है? सीतापुर, लुंड्रा और अंबिकापुर, ये तीन विधानसभा है। क्लियर है? तीनों में महिला विधायक नहीं है और तीनों में ही विधायक किसी महत्वपूर्ण पद पर नहीं है, इसलिए यहां पर विधायकों का नाम नहीं बता रहा हूं। मैं देखता हूं बच्चे लोग कमेंट करने लगते हैं फलाना विधायक है, अच्छा बात है, देख के कर सकते हो, लोन परीक्षा में याद रख के जाना नब्बे नब्बे को, तब जानूंगा मैं। समझ में आया? तो मेरा भी सिर का और दाढ़ी का बाल पका है तो थोड़ा बहुत तो मेरे भी अक्कल होगा जी, समझे कि नहीं समझे? चलिए इन एनी केस, तो प्रशासन एडमिनिस्ट्रेशन वाला पॉइंट यहां पर क्या हो जाता है, फिनिश हो जाता है। ठीक है, अच्छा अब हम लोग किस पर आते हैं यार, इतिहास, हिस्ट्री। तो आपको ध्यान होना चाहिए इस कंडीशन में, मैंने आपको बताया था कल भी, फिर से बता देता हूं कि जिला का गठन 1948 याद आ रहा होगा कैसे बना था, तो कल के वीडियो मैंने बताया था तीन रियासतें थी, कोरिया, चांग बखार, सरगुजा, तीनों के संयुक्त क्षेत्रफल कॉम्पोजिट एरिया मिला के। और उसके बाद आपको क्या ध्यान रखना है, तो आपको ध्यान ये रखना है कि ये संभाग कब बना। तो संभाग का गठन कब हुआ है, फॉर्मेशन एक चार दो हजार आठ। एक चार बोले तो अप्रैल फूल, ठीक है कि नहीं है? एक चार दो हजार आठ के दिन संभाग गठन हुआ, किसका? सरगुजा का। डन। तो यहां पर हिस्ट्री का पहला भाग हमने देख लिया, जिला गठन, संभाग गठन। नेक्स्ट हम लोगों को क्या करना है, यहां पर इंपॉर्टेंट लोकेशंस को देखना है जो कि ऐतिहासिक पॉइंट ऑफ व्यू से महत्वपूर्ण है। तो ऐतिहासिक पॉइंट ऑफ व्यू से महत्वपूर्ण में एक पर्वत है, ठीक है भाई, इस पर्वत को यहां पर बना लेते हैं, ज्यादा दूरियां बन गई जी। पर्वत का नाम लिख देता हूं आर, समझ जाना, पर्वत है रामगढ़। क्या है पर्वत? रामगढ़। अभी लिखूंगा इसके बारे में, यहां पर जगह नहीं है, सेपरेट स्लाइड लूंगा। दूसरा ध्यान रखना, एक लोकेशन इतिहास से संबंधित और है यहां पर, जगह का नाम क्या है? महेशपुर। समझ आया? महेशपुर और आर से क्या? रामगढ़। चलिए अब मैं लिखता हूं एक अलग से स्लाइड लेकर।
सबसे पहले ये रामगढ़ पर्वत 2015 प्री में क्वेश्चन आया था कि रामगिरी पर्वत किसका विस्तार है। आंसर क्या लिया है पीएससी? सतपुड़ा हिल्स का। किसका? सतपुड़ा। तो कल मैंने आपको क्या बताया था? कैमूर विंध्याचल का। आज मैं आपको क्या बता रहा हूं? रामगढ़ पर्वत। इसी को और क्या कहा गया है? रामगिरी पर्वत। ये बेसिकली किसका विस्तार है? सतपुड़ा। ठीक है, 2015 प्री में क्वेश्चन पूछा गया है। क्लियर है? अच्छा, अब इस पर्वत में बेसिकली तीन इंपॉर्टेंट गुफाएं हैं, केव्स हैं, ये लिख देते हैं यहां पर। पहली केव का नाम है सीता बेंगरा, दूसरा जोगी मारा, तीसरा लक्ष्मण बेंगरा। बेंद्रा मत कर देना ना, बेंद्रा नहीं है, बेंगरा। समझ में आया? तो क्या क्या है? सीता बेंगरा, जोगी मारा, लक्ष्मण बेंगरा। ठीक है, दीपाली जी नया ज्वाइन हुई हैं अभी, गुड मॉर्निंग बोल रही हैं, गुड मॉर्निंग दीपाली जी। तो क्या क्या है? सीता बेंगरा, जोगी मारा, लक्ष्मण बेंगरा। सीता बेंगरा, जोगी मारा, इन दोनों के बारे में बहुत ज्यादा डिटेल है जिसको अभी हम पढ़ेंगे। लक्ष्मण बेंगरा के बारे में इतना ही याद रखना कि इसका संबंध किससे है? रामायण एज, रामायण काल से। बस खत्म, Laxman Bengra finish. Sita Bengra, Sita Bengra basically 14 metre by 5 metre by 1.8 metre इसका डायमेंशन है। जोगी मारा की बात करोगे तो 3 metre into 1.8 metre into 1.8 metre इसका डायमेंशन है। तो जोगी मारा बहुत छोटा है सीता बेंगरा के कंपैरिजन में। समझ में आया? सबसे पहला पॉइंट, इन दोनों का संबंध भी रामायण से है। समझ में आया? मतलब ऐसा कह लो कि इन तीनों केव्स का संबंध रामायण काल से है। कैसा संबंध है, क्या संबंध है पता है? मैं बताता हूं। सूरजपुर में मैंने बताया था कि भगवान राम आगे निकले थे जगह की खोज में जहां रात बिताई जा सके। सीता माता के पैर में कांटा लगा था और लक्ष्मण जी वहां बैठे थे उनके साथ। अब भगवान राम भटकते भटकते रामगढ़ पर्वत पहुंचते हैं।
अब रामगढ़ पर्वत में बेसिकली जाकर यहाँ के लोगों से प्रार्थना करते हैं कि अगर आपके पास कोई स्थान है खाली तो हमें दे दीजिए, हमें रात व्यतीत करना है करके। समझ में आया? अब इधर हुआ क्या था, तो रामगढ़ के जो लोग हैं उनको पता चल गया था कि वनवास में राम जी, सीता जी, लक्ष्मण जी इसी एरिया में हैं, तो ये लोग तीन ठो गुफा बना कर रखे थे कि ये जो गुफा है इस गुफा में आएंगे तो भगवान लोग को हम लोग ठहराएंगे। अब उस समय भगवान नहीं जानता था कोई, राजा रानी ऐसा कंसेप्ट था, तो उन लोग को क्या करेंगे, ठहराएंगे। हालांकि टेक्निकली राजा भी नहीं थे राम भगवान तो, लेकिन बोल ही देते हैं राजा राम। समझ में आया? अब राजा थे क्या नहीं थे, राजा हैं, अब हम लोग तो मान ही रहे हैं ना यार। चलो तो उस डिबेट में नहीं पड़ते हैं। तो राम जी, सीता जी, लक्ष्मण जी के लिए तीन गुफा तैयार करके रखे हुए थे। तो जब ये लोग देखते हैं कि एक व्यक्ति आया है, राम भगवान को पहचान नहीं पाते ना ये लोग, तो ये लोग देखते हैं कि एक व्यक्ति आया है जो कि एक जोगी के भेष में है और वो रहने के लिए जगह मांग रहा है, तो ये लोग हेल्प के भावना से, मदद की भावना से जोगी को एक गुफा दे देते हैं, ए लो भाई करके। समझ में आया? बैटरी वैटरी है नहीं यार, ठीक है। जैसी बैटरी का आवाज खिचिर पिचिर करेगा तत्काल तुम लोग कमेंट करके मेरे को बताना। अब राम भगवान को जगह मिल गया था रुकने का, राम भगवान तत्काल वापस जाते हैं। कहां वापस जाते हैं? सीता लेखनी। और लक्ष्मण जी और माता सीता को लेकर आते हैं, चलो जगह की व्यवस्था हो गया है करके। अब क्या हो गया, तो अब ये हुआ कि गांव वाले जब तीनों को देखते हैं पहचान जाते हैं, यही तो तीनों हैं यार करके। तो उन लोग बोलते हैं कि हम लोग तीन गुफा आप ही के लिए तैयार किए थे, तीनों गुफा को आप लोग रख लो। तो लक्ष्मण जी जिस गुफा में रहे लक्ष्मण बेंगरा, सीता माता जिस गुफा में रही सीता बेंगरा, और राम भगवान जिसमें रहे वो राम बेंगरा नहीं है, वो जोगी मारा है। क्यों? क्योंकि पहली बार भगवान राम जोगी के भेष में जगह मांगने आए थे। समझ में आया? तो नाम के पीछे ये कहानी है जो मैंने नहीं लिखी है, समझ में आया? तो ये स्टोरी है। तो कहते हैं कि जोगी मारा भगवान राम रुके थे, सीता माता सीता बेंगरा में रुकी थी। तो यही रामायण काल से संबंधित तीनों की स्टोरी है। अच्छा, नेक्स्ट अगर आप ध्यान देंगे ना तो सीता बेंगरा जो है इसको क्या कहते हैं पता है? विश्व की प्राचीनतम नाट्यशाला। विश्व की प्राचीनतम नाट्यशाला। इसको मैं तुम लोग को दिखाता भी हूं, तुम लोग को ना बढ़िया लगेगा, देखोगे तो मजा आएगा कि ये नाट्यशाला कैसी थी। बट ये इजी टाइप का कोई इमेज मिल जाए मेरे को। सीता, सीता बेंगरा जोगीमारा केव्स। हाँ।
ये देखो, ये सीता बेंगरा है। ध्यान से अगर आप देखेंगे ना तो सीता बेंगरा और इसके बगल में ही यहां पर जोगी मारा है, ठीक है। अब ये जो सीता बेंगरा है, यहां से चढ़ने का रास्ता है, यहां पर एक जन आदमी खड़े होकर देख रहा है। तो सीता बेंगरा जो गुफा थी ना, असल में बैठने की जगह थी, और जो नाट्यशाला बोलते हैं ना, तो ये इसके सामने जो बड़ा सा स्टेज आपको घुमावदार दिख रहा है ना, ये स्टेज नाट्यशाला थी। तो ऐसा कह सकते हैं, आप सीता बेंगरा के अंदर जाएंगे तो दो स्टेप में सीटिंग है, मतलब नीचे गुफा के तल पर भी बैठ सकते हैं और उसमें एक रॉक कट से क्या बना है, स्टूल टाइप का या बेंच टाइप का, उसमें भी बैठ सकते हैं। तो जो उच्च वर्ग के लोग थे शायद यहाँ बैठते होंगे और यहाँ से नृत्य को देखते रहे होंगे। और जस्ट बगल में क्या था, जोगी मारा। तो जोगी मारा के लिए कहा जाता है कि ये ड्रेसिंग रूम हुआ करता था, नर्तक यहाँ तैयार होते थे और सीता बेंगरा में आकर क्या करते थे, प्रेजेंटेशन। अच्छा, ये हाथी पोल है। असल में क्या है पता है, ये पर्वत ना ऐसा है, एक तरफ सीता बेंगरा जोगी मारा और पीछे तरफ लक्ष्मण बेंगरा, और दोनों के बीच में जाने के लिए एक ठो गुफा है, इसी गुफा को बोलते हैं हाथी पोल। क्या बोलते हैं इस गुफा को? हाथी पोल। ठीक है, हाथी बुलक जाएगा इसलिए हाथी पोल नाम है। ये देखो आप लोग, ये लेडीज लोग तैयारी कर रहे हैं नाचने का, तो यही वो जगह है। ये आपका सीता बेंगरा, आप देख लो सीधा यहां से नृत्य होगा। अब ये जो फोटो नीचे आप देख रहे हो ना ग्रिल, यही ग्रिल चढ़ने का रास्ता है, और यहां पर आपका क्या है, जोगी मारा, समझे। अब सीता बेंगरा में खड़े हो गए तो ये ग्रिल आपको दिख रहा है, ये वही जोगी मारा, जोगी मारा छोटा सा केव। अब यहाँ आप लोग बैठेंगे और ये सीधा डांस यहाँ पर होगा, उसको क्या करेंगे, देखेंगे। ठीक है, ये सीता बेंगरा के अंदर का जो बोला था ना, दो स्टेप का सीटिंग है गुफा का नीचे, और ये बेंच जो कटा हुआ है इस पे बैठ सकते हो। यहाँ पर आपको कुछ चीजें लिखी भी दिखेंगी। अब जब बैठ जाओगे तो ऐसा दिखेगा, ये दो नर्तक हैं, ये रूपदक्ष देवदीन है और ये सुतनुखा है। अब ये लोग डांस करेंगे। ये बाबा बाहरी में साफ कर रहे हैं ताकि सब लोग बैठे पेंट गंदा झन हो जाए, ठीक है। ये जोगी मारा है, ठीक है। चलिए, तो मस्ती मजाक हो गया। वापस हम लोग क्या करते हैं, आ जाते हैं, ये फोटो खिंचा के करो, कहीं नहीं हुआ इन एनी केस। चलिए, क्लियर है। अच्छा, ये क्या बताया मैंने, ये ड्रेसिंग रूम कहते थे इसे। अब ध्यान देना, ये दोनों जो सीता बेंगरा और जोगी मारा है ना, यहां से अशोकन इंस्क्रिप्शंस मिले हैं, अशोककालीन अभिलेख। भाषा क्या है पता है? भाषा है पाली और लिपि क्या है, ब्राह्मी। तो भाषा क्या है दोनों में, पाली, और लिपि क्या है, ब्राह्मी। ठीक है, अशोकन इंस्क्रिप्शंस, ठीक है, कुछ लोगों को भाषा और लिपि में अंतर नहीं है, तो मैं आपको बताता हूं, दो शब्द याद रखना, एक हम, दूसरा हमन। एक की भाषा हिंदी है, दूसरे की छत्तीसगढ़ी है, लेकिन लिखने का तरीका एक जैसा दिख रहा है। तो जो लिखने का तरीका यहां पर है, जिसमें ह को हम लोग ऐसे ही बनाते हैं, म को हम लोग ऐसे ही बनाते हैं, ये लिपि है देवनागरी। तो लिखने का तरीका लिपि होती है, जो लिखते हैं वो भाषा। तो भाषा क्या है? पाली। लिपि क्या है? ब्राह्मी। दोनों जगह पर इंस्क्रिप्शन है। स्टोरी ऐसी है कि जब आप प्रॉपरली सीता बेंगरा को देखोगे ना, तो ये जो इंस्क्रिप्शन है ना बहुत फेड हो गए हैं, दिखते नहीं है, आप समझ नहीं पाओगे क्या लिखा है। लेकिन वहीं जब आप जोगी मारा की बात करोगे तो यहां पर इंस्क्रिप्शंस जो हैं उनको स्पष्ट रूप से पढ़ा जा सकता है। जोगी मारा के जो इंस्क्रिप्शंस है ना, उसमें क्या लिखा है पता है? उसमें यह लिखा हुआ है कि एक देवदासी जिसका नाम सुतनुखा था। क्या लिखा है? एक देवदासी जिसका नाम क्या था? सुतनुखा था। वह एक पेंटर लिखा है इंग्लिश में, गुफा में नहीं, इंग्लिश ट्रांसलेशन में, जो कि आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ने दिया है। समझ में आया? इंग्लिश में क्या लिखा है? पेंटर। और हिंदी में लिखा है शिल्पकार। हिंदी में क्या लिखा है? शिल्पकार, जिसका नाम क्या था? रूपदक्ष देवदीन। क्या नाम था? रूपदक्ष देवदीन। आप लोग इसको पढ़ोगे देवदत्त, समझ में आया? आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया क्या बोलता है? रूपदक्ष देवदीन। तो ऐसा लिखा है कि देवदासी सुतनुखा शिल्पकार रूपदक्ष देवदीन से क्या करती थी? प्रेम करती थी। ऐसा लिखा हुआ है पाली भाषा में, ब्राह्मी स्क्रिप्ट में। समझ में आया? तो यहीं से हमें इनकी प्रेम कहानी के बारे में पता चलता है। इससे एक और चीज पता चलता है कि ये सुतनुखा क्या थी? देवदासी। तो एक प्रथा के बारे में पता चल गया कि यहां पर भाई देवदासी, देवसासी लिख रहा हूं मैं भी, देवदासी क्या है, प्रथा चल रही थी। देवदासी एक ऐसी प्रथा थी जिसमें ना प्राचीन काल में किसी एक लड़की की शादी सांकेतिक रूप से भगवान से करा दी जाती थी और फिर वह मंदिर में रहती थी, मंदिर का देखरेख करती थी। समझ गए कि नहीं समझ गए? ऐसी जो लड़कियां होती थी उनका सोशल स्टेटस बहुत हाई होता था। भाई भगवान की पत्नी है, था ही नहीं होगा यार, कैसा टाइप का बात करते हो तुम लोग, समझे कि नहीं समझे? अच्छा, जोगी मारा को और देखोगे ना तो जोगी मारा में रंग बिरंगे बहुत पेंटिंग्स बने हुए हैं। जोगी मारा में क्या बने हैं? Colourful paintings.
और ये जो कलरफुल पेंटिंग्स है ना, इसमें नाचता हुआ युगल, लिली का फूल, ये सब बना हुआ है, रंग बिरंगे हैं बढ़िया, ठीक है। ऐसा कहते हैं कि वो रूपदक्ष देवदीन उन्हीं बनाता था, समझ में आया। और बड़ी अजीब सी बात, ये जो सुतनुखा देवदासी थी ये डांस करके परफॉर्म करती थी, देवदिनी से रोज देखता था और देखते देखते उसे क्या हो गया, प्रेम हो गया। देख रहे हो तुम लोग, गजब दुनिया है। अच्छा, नेक्स्ट, सीता बेंगरा। सीता बेंगरा की ये कहानी है कि यहीं पर कालिदास जी ने किसकी रचना की, बताओ? मेघदूतम। कल मेघदूत के बारे में बताया था, मेघदूतम इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि संस्कृत है, तो मेघदूत संस्कृत भाषा में लिखी थी किसने? कालिदास जी ने। मेघदूत, इसके संदर्भ को समझोगे ना तो असल में ये क्या है पता है, ये ना बेसिकली एक यक्ष के ऊपर लिखी गई कविता है। यक्ष अलकापुरी में रहता था, अलकापुरी के राजा कुबेर थे, और कुबेर ने क्या किया था, यक्ष को एक वर्ष के लिए निष्कासित कर दिया था। यक्ष को क्या कर दिया था, एक वर्ष के लिए निष्कासित कर दिया था। कहां से निष्कासित कर दिया था? अलकापुरी से। असल में क्या था, इन्होंने अपनी पूजा के लिए स्वर्ण कमल लाने के लिए कहा था किसे, यक्ष को, रोज तुम्हें स्वर्ण कमल लाना है। अब ये जो यक्ष था अपनी पत्नी से बहुत प्रेम करता था, स्वर्ण कमल कहां से लाना होता था, मानसरोवर से। समझ में आया? और कैलाश पर्वत पर ये अलकापुरी थी, कैलाश पर्वत के पास ही है ना मानसरोवर, वहां से रोज वो तोड़ के स्वर्ण कमल लाता था। तो एक दिन स्वर्ण कमल लाते समय रास्ते में रुक गया और ये ना अपनी पत्नी यक्षिणी से बहुत प्रेम करता था, इतना प्रेम करता था चौबीस घंटा उसी के बारे में सोचता था। तो क्या हुआ, बैठ के उसी के बारे में सोचने लगा, इतना सोचा इतना सोचा समय बीत गया, और समय बीता तो लेट पहुंचा, लेके भड़क गए कुबेर। बोलते हैं कैसा आदमी है तू, चौबीस घंटा तेरे दिमाग में एक ही चीज चलता है, प्रेम प्रेम प्रेम। ले एक साल के लिए तू अपनी पत्नी से दूर, उसको मिलने भी नहीं दिया, सीधा भगा दिया। अब ये भाई साहब चले गए, कौन? यक्ष। अब यक्ष जो है ना वो बेसिकली अपने मन का संदेश अपनी पत्नी तक पहुंचाना चाहते हैं और इसी के लिए मेघ को दूत बनाते हैं। तो कविता का नाम पड़ा मेघदूतम। समझ में आया? तो यक्ष की मनों के भावना को क्या है इसमें व्यक्त किया गया है। समझ गए कि नहीं समझ गए? अब मजे एक बात बताता हूं तुम लोगों को। आगे चल के एक कवि हुए जिनका नाम था नागार्जुन। तो नागार्जुन जो है वो अपनी कविता में कालिदास जी से ये पूछते हैं कि सच्ची सच्ची बताना कि इस कविता के माध्यम से तुम यक्ष की भावनाओं को बता रहे थे कि अपनी भावना। समझ में आया कि नहीं आया? उन्होंने लिखा है, अमल धवलगिरी के शिखरों पर प्रियवर तुम कब सोए थे, कालिदास सच सच बतलाना, रोया यक्ष कि तुम रोए थे।
समझ में आया? ऐसा था स्टोरी। क्या हुआ सर, टेक्निकली सब सही है ना? मेरा एक डर लगता रहता है, नया नया है ना। Surya is a tributary of Rihand. No Nirmala ji, please take it for Kanhar. Granth academy में ऐसा दिया हुआ है। कितने घंटे की क्लास होगी? I don't know, बस ये खत्म होगा फिर जशपुर खत्म होगा। मैं समय वमय नहीं देख रहा हूं, मैं रोज देख रहा हूं इतना मेरे पढ़ाना है करके, ठीक है। तो सूर्या चूंकि लिया है कन्हार के साथ आंसर में, तो बाय डिफॉल्ट हम लोग को सूर्या को कन्हार की ट्रिब्यूटरी माननी पड़ेगी क्योंकि ले लिया है, ठीक है, और ग्रंथ अकेडमी में भी दिया है, तो डोंट स्ट्रेस योरसेल्फ, इसको ले लेना। <coughs> समझ में आया? तो ये कहानी हो गई किसकी, सीता बेंगरा, जोगी मारा, लक्ष्मण बेंगरा। अब मेरे ऐसा लग रहा है कि तुम लोग को जीवन पर्यंत ये सब याद रहेगा, और नहीं रहेगा तो कोई विशेष दिक्कत का बात नहीं है। वीडियो तो है जी, उसको साय साय बार बार देखना, याद कर लेना। अच्छा, अब इसके बाद नेक्स्ट लोकेशन क्या था, महेशपुर। हिस्ट्री में महेशपुर के बारे में ध्यान रखना। वंस अगेन 2019 सीएमओ में क्वेश्चन पूछा गया था कि महेशपुर ये असल में पुरातात्विक स्थल है, आर्कियोलॉजिकल साइट है, कि किस नदी के तट पर है, तो आंसर है रिहंद। महेशपुर किस नदी के तट पर है? रिहंद नदी के तट पर। महेशपुर आप जब जाएंगे ना तो आपको दो कॉम्प्लेक्स मिलेंगे, एक शिव मंदिर का कॉम्प्लेक्स है और एक विष्णु मंदिर का कॉम्प्लेक्स है। समझ में आया? मतलब एक तरफ शिव मंदिर है, दूसरी तरफ विष्णु मंदिर है। इसमें कुरिया झोर की स्टाइल ऑफ आर्किटेक्चर में बना हुआ क्या है? विष्णु मंदिर। अब आप लोग कहोगे कुरिया झोरकी क्या होता है, तो मैं बता देता हूं। ये मंदिर बनाने की एक ऐसी कला है जिसमें एक बड़े मंदिर की जगह ऐसे दो रो में छोटे छोटे बहुत से मंदिर बनाए जाते हैं, दो रो में। समझ में आया? इसी को बोलते हैं कुरिया झोर की स्टाइल ऑफ आर्किटेक्चर। ठीक हो गया। सोनम जी क्या बोले सर, आप एक डे में दो पार्ट में भी पढ़ा सकते हैं? हाँ मैं पढ़ा सकता हूं, लेकिन क्या होगा पता है कि बहुत सारे लोग अलग अलग समय पर जुड़ नहीं पाएंगे, और फिर जो एक बार रिदम बन जाता है ना पढ़ाते पढ़ाते, तो फिर मैं सोचता हूं कि फिर उस रिदम को हमको क्या करना चाहिए, आगे कंटिन्यू कर देना चाहिए। अच्छा चलो, आज का समय पूछ रहा हूं, पूछ रहे हो ना आप लोग, तो मैं बता रहा हूं। देखो सत्तर लाइक हुआ है, सौ लाइक करवा दो, पढ़ाना बंद कर दूंगा। तो अगर मजा नहीं आ रहा है फटाक से अपने संगवारी लोग को फोन करो, भाई एक वीडियो लाइक कर दे, नहीं पढ़ाते रहिए आदमी है ठीक है, तो सौ लाइक करवा दो यार, तो बंद हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पर हिस्ट्री वाला सेक्शन खत्म, ज्योग्राफी पर आते हैं। ज्योग्राफी की बात अगर करें ना तो ध्यान आपको ये रखना है कि यहाँ पर कौन कौन से चट्टान मिलेंगे। तो पहला मिलेगा हमें गोंडवाना, गोंडवाना से मिलेगा क्या? कोयला, कोल। और कोयला कहां से मिलेगा? तो भंडारण लखनपुर। गोंडवाना कोयला कहां से मिलेगा? लखनपुर से। नेक्स्ट आपको क्या ध्यान रखना है? तो नेक्स्ट आपको ध्यान रखना है अगला चट्टान। तो अगला चट्टान जो है नेक्स्ट मिलने वाला है दक्कन ट्रैप। अब ये जो दक्कन ट्रैप है इससे मिलेगा बॉक्साइट। कहां से मिलेगा बॉक्साइट? तो भंडारण लिख दे रहा हूं। पहला है केसरा, फिर है डंड केसरा, केरसा लिख दिया हूं जी, केसरा, फिर है नगर डांड, फिर है संपना डांड, नेक्स्ट है नर्मदापुर, फिर है कमलेश्वरपुर। केसरा डंड केसरा, नगर डांड, संपना डांड, नर्मदापुर, कमलेश्वरपुर। उसके बाद फिर पत राई, बजलवा, औरेंगा, कंड राजा, फिर है बरीमा और सरभंजा। समझ गए? केसरा डंड केसरा, नगर डांड, संपना डांड, नर्मदापुर, कमलेश्वरपुर, पथराई, बिजलवा, औरेंगा, कंडराजा, बरीमा, सरभंजा। ऐसे मंत्र के जैसे अगर याद करना है क्या करना पड़ेगा? बार बार लिख लिख के देखना पड़ेगा तब याद होगा, नहीं नहीं होने वाला। छत्तीसगढ़ में ना कोड वोड ना एक हद तक ठीक है, ज्यादा कोड करोगे तो आप लोग कोड बन जाओगे। कैसे? इतना बड़ा सब्जेक्ट है, इतना फैक्चुअल है, कितना कोड याद रख पाओगे? छत्तीसगढ़ याद रखने के लिए अगर आप मेहनत नहीं कर रहे हो तो आपको दुनिया कोई ताकत छत्तीसगढ़ नहीं सिखा सकता। समझ में आया? तो कोड वोड बहुत अच्छा है, बट दीर्घकाल के लिए नहीं, अल्पकाल के लिए। For short span of time codes are helpful, but for a longer duration of time, पूरे साल भर आपको याद रखना है, मेंस भी लिखना है, तो कोड वोड 25% हेल्प कर देगा। 75% मेहनत है भाई, 75% क्या है? मेहनत है। अच्छा, नेक्स्ट अगर अपन देखें तो नेक्स्ट हम लोग देखेंगे तो यहां पर क्या है, पाट भी है। तो ना आप ये एरिया देखोगे ना, लुंड्रा, बतौली और कुछ हिस्सा सीतापुर का, ये वाला हिस्सा, ये हिस्सा है आपका जारंग पार्ट। समझ में आया? नेक्स्ट अगर आप देखें ये मैन पार्ट और सीतापुर का बचा हुआ हिस्सा, तो सीतापुर का कुछ हिस्सा जारंग पार्ट में है और सीतापुर और मैन पार्ट का बचा हुआ हिस्सा ये अगला पार्ट है, इस पार्ट का नाम है मैन पार्ट। अब देखिए आप लोग अगर कंफ्यूज हो रहे हैं ना, तो ये ब्लू वाला सेक्शन जो मैं बनाया हूँ, ये जो मैन पार्ट है ना, ये फिजिकल भौतिक रूप से पार्ट प्रदेश मैन पार्ट, और ये जो मैन पार्ट है ये एडमिनिस्ट्रेटिव पॉइंट ऑफ व्यू से यहाँ पर मैन पार्ट विकास खंड है। समझे कि नहीं समझे? कंफ्यूज नहीं होना, क्लियर है? तो दो ठो पार्ट भी है, जारंग पार्ट और मैन पार्ट। अच्छा, पर्वतों की अगर बात करें तो यहाँ पर कौन कौन से पर्वत आ जाएंगे पता है? तो एक नाम ये बिल्कुल अंबिकापुर से लगा हुआ है, बीच रोड में बन गया जी, ठीक है। इसका नाम है, किससे लिखूं, ब्लू कलर से लिखता हूं, नाम है भखूरा, भखूरा पर्वत, ठीक है। अगला एक पर्वत आपको मिलेगा, यहां बना देता हूं, इस पर्वत का नाम है मतरिंगा। तो अभी तक एक भखूरा देखे, एक मतरिंगा, एक रामगढ़ देख चुके हैं, एक पर्वत और बचा, ये मैन पार्ट में ही है। अब ये जो पर्वत है इसका नाम है गढ़ पहाड़। क्या नाम है इसका? गढ़ पहाड़, ठीक है। तो क्या क्या पर्वत याद रखना, भकूरा लिख देता हूं यहां पर नाम, एक का नाम क्या है भकूरा, दूसरे का नाम क्या है मतरिंगा, फिर तीसरे का नाम क्या है भैया गढ़ पहाड़, चौथा लिखा हुआ है रामगढ़ पर्वत उधर पे। अब नेक्स्ट एक चीज अच्छे से ध्यान देना, पर्वत के बाद अगर नदियों की बात करूंगा ना, तो ये जो डिस्ट्रिक्ट है यहां पर मतरिंगा से नदी निकलती है रिहंद, बेसिकली ये महेशपुर इसी के तट पर है, आगे निकल जाती है कहां पर, तो ये भाग जाती है अपने सरगुजा डिस्ट्रिक्ट में, तो दक्षिण से उत्तर की तरफ भागती है ये नदी, ठीक है। दूसरा, गढ़ पहाड़ से निकल के दक्षिण की तरफ फ्लो होती है नदी, नदी का नाम क्या है पता है? मांड। तो मांड का उद्गम मैन पार्ट बोलोगे, ठीक है, लेकिन एग्जैक्ट बोलोगे तो मैन पार्ट के अंदर गढ़ पहाड़ से मांड रिवर जो है वो ओरिजिनेट होती है, उद्गमित होती है। समझे कि नहीं समझे? अब एक चेक याद रखना, चेक क्या है, तो असल में मतरिंगा को भौतिक स्वरूप में देखो तो ये छुरी उदयपुर पर्वतों का हिस्सा है, छुरी उदयपुर पर्वतों का हिस्सा है, पूरा नाम ही है छुरी उदयपुर मतरिंगा पर्वत।
लेकिन पिछले बार प्री में क्वेश्चन आया, क्या पूछा? रिहंद नदी का उद्गम क्या है? और आंसर क्या ले लिया? मैन पार्ट। क्या ले लिया आंसर? मैन पार्ट। इसका मतलब वो क्या मान रहा है कि मतरिंगा पर्वत असल में कहां है? मैन पार्ट। मतरिंगा कहां है? मैन पार्ट। ऐसा पीएससी मान रहा है, लेकिन सच्चाई क्या है? तो मैन पार्ट छुरी उदयपुर पर्वतों का, सॉरी मतरिंगा हिल छुरी उदयपुर पर्वतों का हिस्सा है। तो सच्चाई कहां पर? तो छुरी उदयपुर पर्वतों का हिस्सा है मतरिंगा। लेकिन पीएससी के अनुसार हमें क्या प्रतीत हो रहा है कि मतरिंगा पर्वत कहां है? मैन पार्ट। अब आप पूछोगे सर आंसर क्या लेना, जो पीएससी लिया है भाई उसी के ले लेना वापस से। समझ में आया? अगर सेफ खेलना चाहते हो तो। अब ले लिया है तो ले लिया है यार। समझ गया कि नहीं समझ गया आप लोग? डन, क्लियर है। तो यहां पर ये स्टोरी जो है नदियों की खत्म हो जाती है। अगला आ जाते हैं जलप्रपातों पर, वाटरफॉल्स पे। तो ध्यान रखना ये जो मांड है ना, इस पर एक जलप्रपात है, नाम इसका है सरभंजा। क्या वाटरफॉल है? सरभंजा। किस पर है? मांड पर। समझ गए कि नहीं समझ गए? मांड पर कौन सा वाटरफॉल है? सरभंजा। मैन पार्ट पे आपको दो वाटरफॉल और मिल जाएंगे, एक है अपना टाइगर पॉइंट, दूसरा अपना क्या है? फिश पॉइंट। तो दो जलप्रपात मिलेंगे कहां पर? मैन पार्ट में, टाइगर पॉइंट, फिश पॉइंट, दोनों लोकल स्ट्रीम्स पर हैं, स्थानीय सरिताओं पर। मांड पर सरभंजा। इसके बाद ये जो सूरजपुर का बॉर्डर है ना, इससे लगा हुआ आपको मिलेगा क्या? एक जलप्रपात, नाम है कुंदरू घाघ। क्या नाम है? कुंदरू घाघ। समझ में आया कि नहीं आया? एक छोटी सी नदी है जिसका नाम है पिंगला। क्या नाम है नदी का? पिंगला, उस पर है। ठीक है। लास्ट में बतौली से सीतापुर की तरफ आप जाएंगे ना, तो बिल्कुल आपको हाईवे से लगा हुआ मिलेगा एक जलप्रपात जिसका नाम है तेदम। क्या नाम है? तेदम। क्लियर है? हाँ कि ना? तो ये क्या हो गया? ये हो गया अपना नदियां और नदियों के ऊपर जलप्रपात। ठीक। अब जलप्रपातों के बाद नेक्स्ट अपन क्या देखते हैं? परियोजना, प्रोजेक्ट। इसको कुछ अलग कलर से लिखा जाए यार, let's say कौन सा कलर है, ग्रे कलर से लिखता हूं। हाँ, तो एक अंबिकापुर जो है ना, इससे दक्षिण की तरफ एक लेना, एक लखनपुर से दक्षिण की तरफ लेना, एक अंबिकापुर से नॉर्थ की तरफ। तो ये परियोजना है बरनई के नाम से। क्या नाम है? प्रोजेक्ट बरनई। कौन सी नदी पर है? बरनई नदी पर। अगली परियोजना क्या है? बांकी। कौन सी नदी के ऊपर? बांकी नदी के ऊपर। तो बरनई परियोजना, बांकी परियोजना। ठीक है। अगला कुंवरपुर। अब ये जो कुंवरपुर परियोजना है ना, ये चुल्हेर नाला के ऊपर है। असल में ये गांव कुंवरपुर के नाम पर है। तो प्रोजेक्ट परियोजना बरनई बांकी कुंवरपुर, बरनई बरनई नदी, बांकी बांकी नदी, कुंवरपुर ये जो परियोजना है जगह के नाम पर है कुंवरपुर, असल पे किस पर है? चुल्हेर नाला पर। और उसके बाद एक डैम है बरनई से, और आप नॉर्थ ईस्ट की तरफ चले जाओ, घुन घुट्टा नदी के ऊपर घुनघुट्टा परियोजना प्रोजेक्ट। तो चार, बरनई बांकी कुंवरपुर घुनघुट्टा। घुनघुट्टा को और क्या कहते हैं? श्याम परियोजना। घुनघुट्टा प्रोजेक्ट को और क्या कहते हैं? श्याम प्रोजेक्ट या श्याम परियोजना भी कहते हैं। I hope आप लोग यहां तक समझ गए होंगे। तो हमने यहां पर प्रोजेक्ट्स भी देख लिए। <coughs> नेक्स्ट हम लोग को क्या करना है, इसके बाद अब देखना है इंडस्ट्रियल एरिया और इंडस्ट्री। हम्म, जगह बचा है क्या? थोड़ा सा बचा है। तो इंडस्ट्रियल एरिया यहाँ पर क्या है? गंगापुर खुर्द। इंडस्ट्रियल एरिया क्या है इस जिले में? गंगापुर खुर्द। और इंडस्ट्री कहोगे तो अंबिकापुर जो है ना, यहां लिखता हूं थोड़ा सा लाइन खींच के, अंबिकापुर, इसमें है सरगुजा वुड प्रोडक्ट्स। अंबिकापुर में क्या है? Surguja wood products. Surguja wood products Chhattisgarh का एकमात्र ऐसा कारखाना है जिससे क्या बनता है? कत्था, कैटेचू। समझे कि नहीं समझे? कहां पर है? अंबिकापुर में, ठीक। और इंडस्ट्रियल एरिया क्या है यहां पर इस जिले में? गंगापुर खुर्द। अब ज्योग्राफी में लास्ट क्या बचा? National park, wild life sanctuary. तो इस जिले में ना नेशनल पार्क है ना वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है। तो ज्योग्राफी वाला पॉइंट यहां पर क्या हो जाता है? फिनिश हो जाता है। लास्ट में क्या हो गया जी? तो लास्ट में हम लोगों का आ जाता है ट्राइब्स एंड टूरिज्म। तो सबसे पहले जनजातियों के लिए क्या किया जाए, स्लाइड लेके अलग से लिख लिया जाए, ठीक है। तो जनजाति यहाँ पर क्या-क्या मिलेंगी, हम कौन से जिले की बात कर रहे हैं? सरगुजा की। तो सरगुजा जिले में कौन-कौन सी जनजाति मिलने वाली है? तो इस जिले में मिल जाएंगे पंडो, फिर पहाड़ी कोरवा, फिर है पारधी। पारधी जनजाति के बारे में ध्यान रखना, ये लोग ना काले पक्षी का शिकार करते हैं, ट्रेडिशनल वर्क है इनका, काले पक्षी का क्या करना? शिकार करना। नेक्स्ट ध्यान रखना, पारधी जनजाति से बहुत फेमस एक पर्सनालिटी है जिनका नाम क्या है? तीजन बाई। क्या नाम है उनका? तीजन बाई। तो पंडो, पहाड़ी, कोरवा, पारधी। उसके बाद है क्या?
कोरकू, फिर है खैरवार, फिर है उरांव। इसके अलावा स्पेसिफिकली मैन पार्ट की अगर बात करोगे तो यहां पर तिब्बती शरणार्थी भी हैं। लगभग 1962 से ये लोग आकर सेटल्ड हैं यहां पर, तिब्बती शरणार्थी, तिब्बतन रेफ्यूजीज 1962 से आके कहां पर, मैन पार्ट में। ठीक है, तो ये ट्राइब्स वाला सेक्शन। टूरिज्म में मैन पार्ट तो बना ही हुआ है, तो मैन पार्ट के बारे में यहां पर लिख देता हूं मैं। ठीक है, प्लॉट करने की जरूरत नहीं है मैन पार्ट को। तो मैन पार्ट के बारे में क्या जानना है, तो मैन पार्ट, पार्ट, मैन पार्ट जो है यहां पर पहले क्या है, एक ठो टाइगर पॉइंट जलप्रपात। क्या है, टाइगर पॉइंट जलप्रपात। टाइगर पॉइंट के बाद एक जलप्रपात और है, नाम है क्या इसका, fish point. Tiger point, fish point. इसके बाद यहां पर क्या है पता है, मेहता पॉइंट। मेहता पॉइंट एक ऐसी जगह है जहां पर आप खड़े होगे आपको सरगुजा भी दिखता है, रायगढ़ भी दिखता है और जशपुर जिला, तीनों जिला दिखता है। कहां से, मेहता पॉइंट से। देख लो जी, ठीक है, इधर कहीं रहेगा ये, इधर कहीं तो खड़े होगे तो नीचे रायगढ़ दिख जाएगा, खुद सरगुजा में खड़े हो एक तरफ देखोगे तो क्या दिखेगा, जशपुर। ठीक है, नेक्स्ट यहां पर और क्या क्या है, तो एक जगह है यहां पर जलजली। क्या है जगह का नाम, जलजली। आप लोग सुने होंगे यहां पर जमीन हिलती है, कूदोगे तो लहर बनता है। ठीक है, तो जलजली है। फिर एक तो क्या है, उल्टा पानी। तो बहुत छोटी सी सरिता है, बहुत छोटा सा स्ट्रीम है जिसमें पानी उल्टी दिशा में बहता है। उल्टी दिशा का मतलब कम ऊंचाई से ज्यादा ऊंचाई की तरफ, एटलीस्ट ऐसा प्रतीत होता है। समझ में आया कि नहीं आया? ठीक, तो उल्टा पानी है। उल्टा पानी के बाद यहां पर और क्या है जी, थिन थिनी पत्थर है, ठिनठिनी पत्थर। तो एक ऐसा पत्थर जिसको मारोगे ठन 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 का आवाज आता है, घंटी जैसे, छुट्टी हो गया वैसी वाला। नहीं हुआ तुम लोग का छुट्टी, एक जिला बचा है अभी। समझे कि नहीं समझे? Tiger point, fish point, Mehta point, Jaljali है, उल्टा पानी है, ठिनठिनी पत्थर है। क्लियर है? इतनी सारी चीजें मैन पार्ट में है, और भी बहुत सारा चीज है, बट पीएससी के पॉइंट ऑफ व्यू से इतना याद रखोगे तो सफिशिएंट है। तिब्बती शरणार्थियों के लिए फेमस है, पोमेरेनियन डॉग्स के लिए बहुत फेमस है, पामेरियन कुकुर, हाँ समझे, वो अंग्रेजी में पोमेरेनियंस बोलते हैं उनको। ठीक, चलिए, तो ये मैन पार्ट है। अच्छा, मैन पार्ट के बाद जो शहर अंबिकापुर है, यहां पर भी एक बहुत फेमस टेम्पल है, एक बहुत फेमस मंदिर है। क्या नाम है?
महामाया मंदिर। क्या है? महामाया मंदिर। ठीक है, गए होगे, बहुत बड़ा मंदिर है, भव्य। अब इसके बाद आप लोग देखना, यहां पर दो लोकेशंस हैं अलोंग एन एच 343, ठीक है। नीचे आपको मिलेगा क्या? देवगढ़, और ऊपर मिलेगा तकिया। ये सूतने वाला तकिया नहीं है, देवगढ़ और तकिया। आ जाओ यहां पर ही लिख देता हूं। तो ये जो देवगढ़ है, देवगढ़ में आपको मिले क्या? गौरी शंकर मंदिर, गौरी शंकर टेम्पल, देवगढ़। कौन सा मंदिर? गौरी शंकर मंदिर। और फाइनली तकिया, तकिया में बाबा मुराद शाह की क्या है? दरगाह है। क्या है? बाबा मुराद शाह की दरगाह। फाइनली इसी के साथ अपना सरगुजा डिस्ट्रिक्ट जो है वो क्या हो जाता है? फिनिश हो जाता है। और इस संभाग को खत्म करने के लिए बस एक लास्ट जशपुर जिला बाकी है। उसके बाद मुझे आपसे और आप लोगों से मुझे क्या मिल जाएगा? छुटकारा। ठीक है, ये आ जाओ जशपुर, आ जाओ जशपुर। चलो जशपुर का मैप आ गया। अपन क्या करते हैं जी, ब्लैक कलर से पहले इसको पड़ोसियों को देखेंगे। उससे पहले थोड़ा सा क्या किया जाए, एक घुट पानी पिया जाए। तुम लोग बताओ कि समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है। भावेश जी बोले अच्छे समझ में आ रहा है, बहुत बढ़िया, वेरी गुड। चलो शुरू करते हैं बिना टाइम को वेस्ट करे यार। अब ये जो जशपुर है ना, इस जशपुर को देखो, सबसे पहले इसके लोकेशन को समझते हैं। इसके लिए क्या करना, तो जहां जहां से मैं बोल रहा हूं लाइंस ले लेना। तो लगभग इसके उत्तर की तरफ से एक ले लिया, इसके पश्चिम की तरफ से एक ले लिया, ठीक है। अब इसके बाद क्या करना, इसके पूर्व की तरफ से एक लेना, दक्षिण की तरफ से एक लेना, और क्या कह लो, अब इसको जो कह लो, दक्षिण कह लोगे तो भी ठीक है, पश्चिमी कगार पे भी आता है, वॉट एवर, ठीक है, तो हमने क्या देखा, लगभग नॉर्थ वेस्ट की तरफ से दो है, साउथ ईस्ट की तरफ से दो है, और पर्टिकुलरली वेस्ट की तरफ से कहोगे तो एक लाइन है। अब क्या किया जाए तो भैया बेसिकली क्या देखना है हमको, इसके पड़ोसी। तो पड़ोसी में इसके दक्षिण की तरफ आप आ जाओगे, आपको मिल जाएगा क्या, पतला कर लेते हैं पेन को, रायगढ़। क्या मिलेगा दक्षिण की तरफ, रायगढ़। अब ये जो पश्चिमी हिस्सा आप देख रहे हैं ना, ये बेसिकली बॉर्डर करता है किसके साथ पता है, सरगुजा के साथ। किसके साथ, सरगुजा के। क्लॉकवाइज आगे बढ़ोगे, ये बॉर्डर करने वाला है किसके साथ, बलरामपुर के साथ। रायगढ़ है, सरगुजा है, बलरामपुर है। फिर यहां से यहां तक ये पूरा पूरा झारखंड के साथ, नीचे आप आएंगे किसके साथ बॉर्डर है, ओडी, उड़ीसा। I hope यहां तक आप सभी समझ गए। ठीक है, अब हम लोग प्रशासन एडमिनिस्ट्रेशन में आते हैं। सबसे पहले क्या देखेंगे, ब्लॉक्स, विकासखंड। आठ ब्लॉक देखेंगे यहां पर। कितने, आठ। क्या क्या है, पहला पत्थल गांव है, पहला ब्लॉक क्या है, पत्थल गांव। पत्थल गांव के बाद आगे अगला मिलेगा आपको कांसाबेल। क्या है, कांसाबेल। पत्थल गांव, कांसाबेल। आगे आएंगे, अगला ब्लॉक मिल जाएगा, क्या नाम है इसका, कुनकुरी। क्या है, कुनकुरी। लास्ट में जो ब्लॉक है चौथा इस लाइन में, वो जिले का मुख्यालय है, इसलिए बॉक्स में बना है। नाम है जशपुर नगर। पत्थलगांव, कांसाबेल, कुनकुरी, जशपुर नगर, चार हो गए। दो ऊपर हैं, दो नीचे हैं। दो ऊपर कौन कौन से हैं, तो एक है बगीचा, दूसरा मनौरा। ऊपर के दो, बगीचा और मनौरा। और नीचे के दो कौन कौन से हैं, तो एक है फरसा बहार और दूसरा क्या है, दुलदुला। फरसा बहार और ये दुलदुला, फरसा बहार और दुलदुला। पत्थलगांव, कांसाबेल, कुनकुरी, जशपुर नगर, चार लाइन से दो ऊपर दो नीचे। बगीचा मनौरा ऊपर, फरसा बहार दुलदुला नीचे। हो गया यहां तक।
जिले का मुख्यालय हेडक्वार्टर्स दिख गया होगा जशपुर नगर। अगला क्या देखते हो, नेशनल हाईवे। तो बस नेशनल हाईवे में ध्यान रखना, ये जो नेशनल हाईवे 43 हम लोग देखे थे कहां तक, सीतापुर तक, ये आगे आएगा पत्थलगांव, कांसाबेल, कुनकुरी, जशपुर नगर, छत्तीसगढ़ से बाहर। समझ गए? नेशनल हाईवे नंबर 43, खत्म कहानी, छत्तीसगढ़ से बाहर। नेक्स्ट 43 की ना एक ब्रांच है जो कि निकलती है जशपुर से, कल भी बताया था, अभी भी बता देता हूं। बेसिक स्टोरी ऐसी है, नाम है इसका national highway number 143 B for Bombay. जोड़ती किसको किसको है? जशपुर नगर को। किसको किसको जोड़ती है? जशपुर नगर को। किससे जोड़ती है? तो ये जोड़ती है मऊहा डांड से। मऊहा डांड कहाँ है? छत्तीसगढ़ में। इसकी लंबाई कितनी है? 15 किलोमीटर। कितना है? समझ गए? एक छोटा सा नेशनल हाईवे हम लोग को और दिखेगा यार, ये रायगढ़ जिले की तरफ से आता हुआ दिखेगा, आकर पत्थलगांव में क्या हो जाएगा, समाप्त हो जाएगा। कल इसके बारे में बताया था, नेशनल हाईवे नंबर 130 ए। ठीक है, वंस अगेन इसको अभी आप लोग बहुत ज्यादा कंसिडर मत करना, इसको मैं कल डिटेल में फिर बताऊंगा ही, क्यों? क्योंकि कल बिलासपुर संभाग पढ़ेंगे तो ये सब होगा ही होगा। समझ गया कि नहीं समझ गया? तो ये 130 ए है, ये क्या हो गया अपना 43 हो गया, ये 143 बी हो गया। तो नेशनल हाईवेज हमने क्या कर लिया, देख लिया। अब इसके बाद क्या करोगे, तो आप सभी को पता है भाई कि इसके बाद हम लोग क्या करने वाले हैं, तो विधानसभा देखेंगे। नगर निगम तो है नहीं, विधानसभा देखते ही कहानी क्या हो जाएगा, प्रशासन का खत्म हो जाएगा। ये हो गया। विधानसभा कितना दिखेगा यहाँ पर पता है आप लोगों को? 3। एक विधानसभा जशपुर, एक पत्थलगांव, एक कुनकुरी। तीन विधानसभा है, कुनकुरी, पत्थलगांव और जशपुर। कुनकुरी कौन विधायक है बताने की जरूरत पड़ गई फिर घोर क्या है, नाइंसाफी है। कौन है? श्री विष्णुदेव साय जी, वर्तमान में छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री हैं। ठीक है कि नहीं है? पत्थलगांव से एक महिला विधायक है, क्या नाम है? श्रीमती गोमती साय। क्या नाम है इनका? श्रीमती गोमती। ठीक है कि नहीं है? फाइनली लास्ट जशपुर, कौन विधायक हैं? श्रीमती रायमुनी भगत, श्रीमती रायमुनी भगत, कहां से? जशपुर। क्लियर है? तीनों पार्टी बीजेपी, भारतीय जनता पार्टी। समझ गए कि नहीं समझ गए? यहां पर स्टोरी क्या हो जाती है अपनी, खत्म हो जाती है किसकी? प्रशासन की। प्रशासन के बाद इतिहास पर आते हैं, ग्रीन कलर से लिखते हैं इतिहास, आप लोग को पता है। इतिहास की बात अगर करो तो वर्ष क्या था? 2000, ये देखो 2000 बोल रहा हूं, वर्ष था क्या? 1998, 1998। और ये जो 1998 में किसका गठन हुआ था? रायगढ़ जिले का। समझ में आया? अब रायगढ़ जिले का मातृ जिला, पेरेंट डिस्ट्रिक्ट क्या था? ये देखो तुम लोग के चक्कर में गलत होने लगा, रुको। 1998 में किसका गठन हुआ जी? अपने जशपुर जिले का, रायगढ़ का नहीं हुआ है। समझ में आया? और इस जशपुर का मातृ जिला, पेरेंट डिस्ट्रिक्ट जो था वो रायगढ़ था। समझ गया ना? अब ठीक हो गया, इधर तो नहीं लिख दिया हूं रायगढ़ वायगढ़, जशपुर ही है, ठीक है। तो कल हम लोगों ने देखा था 1948 वर्ष था जब रायगढ़ का गठन हुआ था, 1948। फिर 1998 में उसमें क्या काटे? जशपुर को काटे, जशपुर सेपरेट जिला बना। तो जशपुर का जिला गठन का वर्ष 1998 है, इसका मातृ जिला पेरेंट डिस्ट्रिक्ट क्या है? रायगढ़। ठीक है। अच्छा, अब नेक्स्ट ध्यान रखना, इतिहास में, हिस्ट्री में अगर देखें तो यहां पर एक लोकेशन है पत्थलगांव के पास जिसका नाम है टोंगरी पानी। इसको स्थानीय भाषा में, लोकल लैंग्वेज में लिखा पखना बानी पाथर भी बोलते हैं। लिखा पखना बानी पाथर, टोंगरी पानी। ये फेमस क्यों है? यहां से शैल चित्र मिले हैं। क्या मिले हैं? शैल चित्र। अंग्रेजी में रॉक आर्ट कहोगे, क्या कहोगे? रॉक आर्ट। मतलब ये ऐसे चित्र हैं जो कि पत्थर की गुफा में मानवों द्वारा प्राचीन काल में बनाए गए हैं। क्लियर है? नेक्स्ट अगर आप देखोगे तो यहां पर दो लोकेशंस हैं। एक का नाम है देश देखा, दूसरे का नाम है दमेरा। अब ये जो देश देखा, दमेरा, इन दोनों का संबंध किससे है? तो यहां लिख देता हूं, देश देखा और दमेरा दोनों का संबंध है फर्टिलिटी कल्ट से। फर्टिलिटी कल्ट इतिहास का वो समय है जिस समय मानव ने पहली बार फर्टिलाइजेशन, निषेचन को समझा कि फर्टिलाइजेशन से जनरेशन्स आगे बढ़ेंगी। तो इतिहास का वो कालखंड है क्या? फर्टिलिटी कल्ट। तो फर्टिलिटी कल्ट से संबंधित कुछ चीजें देश देखा और दमेरा से मिली हैं। दो तीन साल पुरानी बात है, ज्यादा हवा में क्यों नहीं उड़ पाए? क्योंकि उस समय कोविड ज्यादा हवा में उड़ रहा था, इसीलिए, समझ रहे हैं। तो बेसिक स्टोरी ऐसी है कि इंडिया में पहली बार ऐसा है कि फर्टिलिटी कल्ट से संबंधित कुछ चीजें मिली हैं, इसलिए थोड़ा सा महत्वपूर्ण हो जाता है। तो इतिहास में क्या देखें, जिला गठन जशपुर का 1998, मातृ जिला इसका रायगढ़ है। रॉक आर्ट टोंगरी पानी से, देश देखा दमेरा किससे संबंधित है? फर्टिलिटी कल्ट से। इतिहास में इतनी ही चीजों को ध्यान रखना है अपने को। फिर आ जाते हैं किस पे? भूगोल, ज्योग्राफी। ज्योग्राफी पे यार आप समझ ही गए होंगे। सबसे पहले क्या देखेंगे, यही लिखते हैं रॉक या चट्टान। क्या है यहां पर? तकन ट्रैप। क्या मिलेगा? बॉक्साइट। भी बताया हूं थोड़ी देर पहले जी, भूलना नहीं है। कहां से मिलेगा तो ध्यान रखना, बॉक्साइट। जशपुर जिले में जाओगे तो हवा में तो उड़ते हुए मिलेगा नहीं, कहां से मिलेगा? तो इसके कुछ भंडारण होंगे। तो कहां कहां पे है? तो है पंडरा पाट, फिर है कदम पाट, फिर है केरा पाट, फिर है दातून पानी। पंडरा पाट, कदम पाट, केरा पाट, दातून पानी। यहां से क्या मिलने वाला है? बॉक्साइट। समझे कि नहीं समझे? कौन से जिले में? जशपुर। नेक्स्ट, अब अगर बात करें तो इस जिले की आगे अपन देखें ना तो यहां पर भी दो ठो पार्ट मिलेगा। एक ठो येलो कलर से कर दे रहा हूं, ये जो हिस्सा है बगीचा मनौरा, ये वाला, ये है आपका, कौन से कलर से लिखा जाए, येलो से लिख दिया जाए क्या? ये आपका जो है पंडरा पाट कहलाता है। क्या कहलाता है ये? पंडरा पाट। ठीक है, पंडरा पाट को और क्या बोलते हैं? गार्डन ऑफ छत्तीसगढ़। क्या बोलते हैं? Garden of Chhattisgarh. क्लियर है? क्यों बोलते हैं? बगीचा विकास खंड, बगीचा गार्डन, याद रह जाएगा। याद रखने के लिए बोल रहा हूं ना, बगीचा में इसलिए गार्डन नहीं बोल देते हैं, उटपुटांग मत सोच लेना, समझ में आया ना? तो बगीचा गार्डन, तो याद रख लेना गार्डन ऑफ छत्तीसगढ़। अब ये जो पूरा जशपुर जिला बच गया, ये आपका कहलाता है क्या?
जशपुर पाट। अब ये जो जशपुर पाट है ना, ये छत्तीसगढ़ का सबसे बड़ा पाट है, सबसे कम ऊंचाई, लोएस्ट एवरेज एलिवेशन वाला भी पार्ट यही है, इसीलिए इसको और क्या कहते हैं, नीच घाट भी बोलते हैं, लोरो घाट भी बोलते हैं। क्वेश्चन आया प्री में, लोरो घाट का संबंध किससे है? जशपुर पाट से। ठीक है, यहां पर दो फेमस नदियां हैं, एक का नाम है इब और दूसरे का नाम है क्या, मैनी, इसलिए इसको इब मैनी घाटी भी बोलते हैं। समझ में आया, क्या बोलते हैं? इब मैनी घाटी। तो जशपुर पाट सबसे बड़ा पार्ट है, सबसे कम ऊंचाई वाला पाट प्रदेश है, इसलिए इसको नीच घाट बोलते हैं, लोरो घाट भी बोलते हैं, इब मैनी घाटी, क्योंकि यहाँ पर दो फेमस रिवर्स फ्लो होती है, इब और मैनी। लोरो घाट इसके लिए सामान्य तौर पर कई जगह आप देखोगे इसे लिखता है क्या, फूलों की घाटी। ध्यान रखना छत्तीसगढ़ में दो जगह को ना फूलों घाटी बोलेगा, एक बोलेगा लोरो घाट को, दूसरा बोलेगा केशकाल घाटी। एक बोलेगा किसे, लोरो घाट को, दूसरा बोलेगा किसे, केशकाल को। समझ में आया कि नहीं आया? तो ये हमने क्या देख लिया अपना पाट। पाट के बाद पर्वत देखोगे तो पर्वत एक दमेरा पास है, ठीक है, जो आया भी है पिछले बार। दूसरा दो पर्वत ऊपर और नीचे हमको मिलेंगे किस पे पता है, इस पंडरा पार्ट में। ठीक है, नाम क्या क्या है पर्वतों के? ये एम से मधेश्वर, क्या नाम है, मधेश्वर पर्वत। कौन सा पर्वत है? मधेश्वर, ये आया भी है। ठीक है, ऊपर देखोगे बी से बखोना, नीचे के से खुर्जा। तो बी वाला जो है वो क्या है? बखोना, के वाला क्या है? खुर्जा। ठीक है, तीन पर्वत याद रखना है। नदियों की बात करेंगे तो बखोना से निकल के नॉर्थ की तरफ जाती है एक नदी, नाम क्या है इसका? कन्हार। ठीक है, खुर्जा से बात करोगे तो निकल के साउथ की तरफ एक नदी आती है, क्या नाम है इसका? का नाम है इब। क्या नाम है? और ये इब की एक सहायक है, नाम है इसका क्या? मैनी। इसीलिए ये जो जशपुर पार्ट है, मैंने बोला था ना कि बेसिकली ये बगीचा और मनोरा वाला जो एरिया है यही आपका क्या है? पंडरा पार्ट। इसको छोड़ दो, ये पूरा क्या है आपका? समझ गया कि नहीं समझ गए? आकीना। अच्छा, अब देखना कि इस जशपुर पार्ट की मुख्य नदियों में एक इब है, दूसरी मैनी, इसलिए इसको क्या बोलते हैं, इब मैनी घाटी, जो मैंने आपको बताया। समझ गए कि नहीं समझ गए? डन। तो यहाँ तक हो गया। अब नदियों के ऊपर जलप्रपात कहोगे तो जलप्रपातों को बता देता हूं, देखना। सबसे पहले दो जलप्रपात यहाँ ऊपर की तरफ मिलेंगे आपको। क्या क्या है, तो एक है, पतला करना पड़ेगा, वाटरफॉल्स बहुत सारे हैं। एक है खुड़िया रानी, क्या है, खुड़िया रानी। फिर अगला ऊपर राजपुरी, फिर है ये नीचे जशपुर के पास रानी दाह, फिर एक दमेरा, दमेरा श्री नाला पे है। ये लोकल स्ट्रीम पर, स्थानीय सरिता पर, ये भी स्थानीय सरिता पर, ये भी स्थानीय सरिता पर, श्री नाला पर क्या है, दमेरा, ठीक है। खुड़िया रानी, राजपुरी, रानी दा और दमेरा, हो गया यहाँ तक। नेक्स्ट अगर आप देखोगे ना तो ये 143 बी के ईस्ट, सॉरी वेस्ट, पश्चिम की तरफ आपको दिखेगा एक जलप्रपात भृंगराज। भृंगराज की ऊंचाई तीरथगढ़ से ज्यादा है, ठीक है। भृंगराज की ऊंचाई तीरथगढ़ से ज्यादा। Tirathgarh is no longer the highest waterfall of Chhattisgarh. Tirathgarh Chhattisgarh का सबसे ऊंचा जलप्रपात नहीं है। नंबी, भृंगराज ऐसे जलप्रपात मिल चुके हैं जो कि उससे भी ऊंचे हैं, ठीक है। उसके बाद ये जो अपनी ईब है, इसके ऊपर तीन जलप्रपात लगातार मिलेंगे। एक का नाम है गुल्लू, उसके बाद है छुरी, फिर है बेने। क्या क्या नाम है? गुल्लू, छुरी, बेने। हो गया कि नहीं हो गया यहां तक? नेक्स्ट अगर आप देखोगे दो जलप्रपात और ऊपर मिलेंगे। एक का नाम है द न ग री, फिर है महनई घाघ, महनई घाघ और द नगरी। एक वाटरफॉल और है जिसका नाम है दानपुरी, जिसका लोकेशन नहीं मिला। समझ गए? बोले इतने सारे का तो कैसे याद रहेगा सर करके, नाम को रट देना, तुम लोग को कौन सा cg-GS पढ़ाना है, ठीक है। समझ गए कि नहीं समझ गए? तो क्या क्या नाम देखे भैया? खुड़िया रानी, राजपुरी, रानी दा, दमेरा, दमेरा श्री नाला बोला। उसके बाद फिर गुल्लू छुरी बेने, कौन सी नदी पर? इब पर। फिर दो द नगरी महनई घाट, जिसका नाम नहीं बताया नदी का, मतलब समझ जाओ स्थानीय सरिता है। और उसके बाद फिर लास्ट, लास्ट में क्या है, एक तो मैंने बताया अलग से याद रख लेना दानपुरी। फिर अब नेक्स्ट अगर देखोगे तो क्या इस जिले में कोई इंपॉर्टेंट परियोजना है नदियों के ऊपर? नहीं है। कोई बहुत महत्वपूर्ण इंडस्ट्रियल एरिया नहीं, कोई बहुत महत्वपूर्ण इंडस्ट्री नहीं। तो लास्ट में ज्योग्राफी में क्या बच जाता है जी? तो लास्ट में ज्योग्राफी में बच जाता है क्या?
National park wild life sanctuary. तो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी की बात करोगे तो यहां पर क्या है? बादल खोल वाइल्ड लाइफ सेंचुरी। खासियत क्या है? तो खासियत यह है कि 105 स्क्वायर किलोमीटर के साथ ये छत्तीसगढ़ का क्या है? स्मॉलेस्ट, सबसे छोटा वन्यजीव अभ्यारण्य है, वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है। समझ में आ गया कि नहीं आ गया? नेक्स्ट आपको क्या ध्यान रखना है? तो नेक्स्ट आपको ध्यान रखना है 1975 में ये बना। ये जो बीच का डंडा खींचा हूं ना सेपरेशन के लिए, ये समझ में आया? तो बादल खोल वाइल्ड लाइफ सेंचुरी 1975 में बना, 105 स्क्वायर किलोमीटर्स इसका क्या है क्षेत्रफल, छत्तीसगढ़ का सबसे छोटा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है। समझे कि नहीं समझे? हाँ कि ना? कैसे यार कमेंट वमेंट नहीं कर रहे हो तुम लोग, भारी देर हो गया है। अब लास्ट जनजाति पर्यटन, ट्राइब्स एंड टूरिज्म। तो जनजाति कौन कौन सी जनजाति मिलेगी यहाँ पर? जगह नहीं बचा है, यहाँ बचा है ना जनजाति का नाम नगेसिया। नगेसिया के बाद ध्यान रखना बिरहोर और उरांव। नगेसिया, बिरहोर, उरांव, ये तीन ट्राइब मिलेगी। क्या क्या मिल जाएगी? नगेसिया, बिरहोर, उरांव। क्लियर है? पर्यटन टूरिज्म में तो ध्यान रखना 43 लेकर चलोगे ना तो हाईवे से लगा हुआ आपको मिलेगा लुडेग। लुडेग फेमस है किसमें? तो ये एक बहुत फेमस टमाटर मंडी है। बहुत सारे लोग बड़ा छोटा बोलेंगे तो भैया बड़े होने के बहुत सारे आयाम हैं, क्षेत्रफल में बड़ा, आवक में बड़ा, बिक्री में बड़ा, तो नहीं पता है तो काहे नेतागिरी करें। हमेशा क्या याद रखेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट टमाटर मंडी है। ठीक है, यहाँ पे टमाटर इस जिले में बहुत वेस्ट होता था जब भाव कम हो जाता था, तो इसलिए सरकार यहाँ पर क्या कर रही है, तो सरकार यहाँ पर फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्री बना रही है। ठीक है, आगे जाओगे तो कुनकुरी मिल जाएगा। कुनकुरी में एशिया का सेकेंड लार्जेस्ट क्या है, कैथोलिक चर्च। ठीक है, उसके बाद ये नदी के नजदीक आपको क्या मिलेगा, तपकरा। तपकरा को छत्तीसगढ़ का क्या बोलते हैं, नागलोक। क्या बोलते हैं छत्तीसगढ़ का? नागलोक। ठीक है, और यहां पर क्या बन रहा है जी, स्नेक पार्क। यहाँ भांति भांति के सांप मिलते हैं, एकदम खतरनाक जहरीला। तो अगर आप लोग को सांपों से प्रेम है तो आप लोग तपकरा जा सकते हो नागलोक में। फाइनली आज का लास्ट फैक्ट क्या है, तो इस जिले में क्या है, कैलाश गुफा या कैलाश केव, जहां पर संत गहिरा गुरु का आश्रम। यहां से क्वेश्चन आया था, संत गहिरा गुरु किस जनजाति के हैं? तो याद रखना ये ना कंवर जनजाति। कौन सी जनजाति के? कंवर जनजाति के। डन। तो यहां पर हमारा जशपुर डिस्ट्रिक्ट खत्म, साथ में सरगुजा संभाग भी क्या हो गया, खत्म हो गया। पीडीएफ अपलोड करना मैंने चालू कर दिया है, शायद आप लोग को पता नहीं है तो मैं लिंक डाल दूंगा यहां पर यूट्यूब के नीचे, आप लोग वहां से जाकर पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हो। कुछ नहीं करना, हमारे एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है और एप्लीकेशन में है वहां पर नीचे में फ्री नोट्स करके जगह, वहां पर जाओगे तो एक फोल्डर मिलेगा cggs, उसमें है। तो मैं एक छोटा सा वीडियो बनाकर भी डाल दूंगा कि कैसे मिलेगा करके, ठीक है। और मुझे ऐसा लगता है कि आज की क्लास आप सभी को प्रॉपरली समझ में आई होगी, ठीक है। तो एक रिक्वेस्ट आप लोग से और रहेगा कि हमें क्या करिए, सपोर्ट करिए, ज्यादा से ज्यादा हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, शेयर करिए, वीडियो को लाइक करिए। अच्छा नहीं लगता तो डिसलाइक भी करो, अच्छा नहीं लगता डिसलाइक भी करो, लेकिन अच्छा लगता है तो लाइक तो कर दो यार, ठीक है। चलो तो कल सुबह ग्यारह बजे फिर से आप सभी से मिलूंगा मैं बिलासपुर संभाग के साथ। और आज इस क्लास में बने रहने के लिए थोड़ा सा टेक्निकल समस्या भी हुआ, फिर भी आप लोग बने रहे, इसके लिए मेरी तरफ से आप सभी को अनेक अनेक धन्यवाद है। चलिए तो आप सभी से कल मिलते हैं, तब तक के लिए thank you and take care.